हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं Electric Charges and Fields का लेक्चर नंबर थ्री, जिसमें हम लोग Coulombs law के बारे में पढ़ेंगे और बहुत सारे टाइप्स ऑफ न्यूमेरिकल्स करने जा रहे हैं बेस्ड ऑन Coulombs law. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले व्हाट इज Coulombs law? तो ये जो लॉ है बिल्कुल एकदम सिमिलर है जो हम लोगों ने ग्रेविटेशन के अंदर पढ़ा है, न्यूटन का यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल लॉ वो क्या था, ठीक है, जैसे वो है बच्चों एकदम हूबहू, ताकि जो है थोड़ा सा हमें कहीं ना कहीं आसान लगे, ठीक, देखते हैं और उसी से रिलेट करके बताऊंगा। तो न्यूटन का जो ग्रेविटेशनल लॉ है वो क्या है, लेट कोई दो मासेस अगर हो, दोनों सेपरेटेड बाय डिस्टेंस आर, तो हमें पता है कि each and every masses always attracts each other with a force, ठीक है, और उसको हम लोग बोलते हैं फोर्स को ग्रेविटेशनल फोर्स। तो कैसे था कि फोर्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है product of the masses, inversely proportional to the square of the distance between them, ये था इनवर्स स्क्वायर लॉ। ये दोनों को देखो कंबाइन करेंगे तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गया product of the masses, inversely हो गया proportional to square of the distance. Proportionality हटाएं, एक कांस्टेंट लगा यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट जी, जिसका वैल्यू हर जगह पर पूरा यूनिवर्स में क्या होता है, कांस्टेंट, और इसका वैल्यू होता है six point six seven into ten to the power minus eleven, ठीक। ये अब इसी के बेसिस पर जो है देखो ये sixteen sixty five, sixteen sixty six में दिया गया और ठीक एक सौ साल के बाद जो है सेवनटीन एटी फाइव में कूलम आए और एकदम सिमिलर पैटर्न पर जो है दिए। देखते हैं क्या ये बोले कि लेट कोई दो चार्ज ले लीजिए आप, लेट एक क्यू वन है एक क्यू टू है, दोनों चार्जेस जो होना चाहिए एक तो स्टेशनरी हो और दूसरा क्या पॉइंट चार्जेस हो। तो स्टेशनरी मतलब कि रेस्ट में, पता है चैप्टर का नाम इलेक्ट्रोस्टैटिक्स है, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स यानी चार्ज रेस्ट में होगा, तो पहला तो ठीक है। पॉइंट चार्जेस होना चाहिए, तो पॉइंट चार्जेस का मतलब क्या होता है, कितना पॉइंट, तो इस टाइप का पॉइंट या हम ऐसे पॉइंट बना दिए वो ये वाला पॉइंट कितना छोटा। तो बच्चों पता है ये जो पॉइंट बोलते हैं ना, एक्चुअली ये पॉइंट जो वर्ड होता है ना ये रिलेटिव वर्ड है। जैसे कि मैं आप लोग को ऐसे बताऊं कि जैसे हम लोग एयरपोर्ट चले जाएं, ठीक है, और एरोप्लेन को देखते हैं, नज़दीक से जब देखते हैं तो एरोप्लेन कितना बड़ा नज़र आता है ना, लेकिन वही एरोप्लेन जब उड़ता है ऊपर तो जैसे ही डिस्टेंस ऊपर जाते गया जाते गया जाते गया बहुत ऊपर चला गया तो हमें कितना एकदम चिड़िया जैसा नजर आता है, एकदम एक छोटा पॉइंट जैसा नजर आ रहा है। तो बस वही समझ लीजिए क्या है, यानी बेस्ड ऑन द डिस्टेंस जो है ना हमें नजर आता है एरोप्लेन कितना बड़ा, और जब ऊपर चला गया तो हमें एक पॉइंट जैसा नजर आता है। तो सेम यहाँ चार्ज के लिए कोई जैसे मान लो इतना बड़ा स्फेयर है, ठीक है, उसका रेडियस आर है, तो नज़दीक से देख रहे हैं तो इतना बड़ा स्फेयर नजर आ रहा है, और वही आधा किलोमीटर दूर रख दिए तो हमें क्या नजर आएगा, एक पॉइंट जैसा, तो it becomes a point charge. यानी पॉइंट चार्ज क्या है, एक रिलेटिव टर्म है, डिपेंड करेगा कि दोनों के बीच में कितना सेपरेशन है, उसके आधार पर क्या है वो पॉइंट चार्ज होगा, ठीक। यानी पॉइंट चार्ज का मैग्नीट्यूड कुछ भी हो सकता है, <laughs> है ना, डिस्टेंस पर डिपेंड करेगा।
तो ये है, लेट सिमिलर नेचर का लेते हैं, प्लस प्लस ले लिए हम लोग, प्लस माइनस भी ले लेंगे। लाइक चार्जेस अगर लेंगे प्लस प्लस तो रिपल्सिव नेचर होगा, प्लस माइनस लेंगे तो अट्रैक्टिव होगा, या माइनस माइनस ले लिए तो भी रिपल्सिव नेचर। तो जो भी फोर्सेस मतलब सॉरी जो भी चार्जेस हम लोग लिए नेचर का, उससे अट्रैक्टिव और रिपल्सिव नेचर फोर्स का समझ में आया। होता क्या है, क्या बोले ये कूलम कि दो चार्जेस जब ले लिया स्टेशनरी पॉइंट चार्जेस, तो ये देखो प्लस प्लस ये इसको धक्का देगा, ये टू जो है वन को धक्का देगा, तो जिस फोर्स से धक्का देगा वो फोर्स को लिखते कैसे, देखो टू ने मारा वन को धक्का, तो धक्का लगा वन पर, धक्का मारा किसने, कारण हमेशा किधर लिखते हैं, बाद में लिखते हैं, ठीक है। फिर ये कैसे लिखेंगे, धक्का लगा है टू पर, लगाया कौन, कारण बाद में, तो force on two due to one. ये जो फोर्स ऑफ रिपल्सन या अट्रैक्शन आता है, दोनों का जो मैग्नीट्यूड होता है वो होता है क्या चीज, सेम। तो एफ वन टू का मैग्नीट्यूड बोलो या एफ टू वन का मैग्नीट्यूड बोलो, दोनों क्या है सेम, तो लेट इट बी एफ। दोनों सेपरेटेड है कोई डिस्टेंस आर से, तो बोलता है फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या repulsion is directly proportional to the product of the magnitude of the two charges. देख रहे हो एकदम सिमिलर वे में, यानी कि प्लस प्लस या प्लस माइनस हो ना तो साइन यहां नहीं लिखना है, सिर्फ मैग्नीट्यूड आपको लिखना है। बुक के अंदर डायरेक्ट ऐसे भी लिखा रहता है कि सिर्फ क्यू वन क्यू टू ऐसे लिख दिया, तो अंडरस्टूड है कि वहां पर हमें सिर्फ और सिर्फ वैल्यू लिखना है पॉजिटिव वाला। सर माइनस वैल्यू क्यों नहीं लिखना है ना, सवाल में चलता है, क्योंकि बच्चों प्लस माइनस लेंगे तो नेचर तो हमें पता है कि इस डायरेक्शन में अट्रैक्शन लगेगा, प्लस प्लस है तो पता है इस डायरेक्शन में लगेगा रिपल्सिव नेचर, तो डायरेक्शन तो पता चल जाता है, तो सिर्फ और सिर्फ हम क्या है वैल्यूज लिख रहे हैं यहां पर, ठीक है। तो देखो बोले कि जो force of attraction repulsion directly proportional to the product of the magnitude of the charges and यही force inversely proportional to the square of the distance होगा। यानी क्या, दोनों अगर चार्जेस बड़ा बड़ा है तो भैया ये फोर्स बहुत ज़्यादा होगा, कम कम मैग्नीट्यूड का होगा तो कम होगा, और अगर आर कम तो फोर्स बहुत ज़्यादा, नज़दीक रखेंगे तो बहुत ज़्यादा फोर्स लगेगा, और अगर दूर कर दिए तो क्या होगा, कम, है ना। चलो समझ में आता है। दोनों को जब कंबाइन करेंगे तो होता क्या है, फोर्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल क्या हो गया, देखो product of the magnitude of the charges and inversely हो जाएगा square of the distance between them, ठीक है। तो यही देखो कूलम कहते क्या है, जरा लॉ का स्टेटमेंट देख ले एक बार कि it states that force of attraction और repulsion between two stationary point charges is directly proportional to the product of the magnitude of the two charges and inversely proportional to the square of the distance between them, ठीक। अच्छा ये हुआ, ये प्रोपोर्शनलिटी हटेगा तो स्वाभाविक है वो अपना नाम लगाएंगे, एक कांस्टेंट आता है उसको बोलते हैं कूलम्स कांस्टेंट। ये जो के है देख रहे हो, जो छोटा के लिखे है, कैपिटल के लिखेंगे ना तो उसका एक अलग मीनिंग हो जाता है पूरे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स चैप्टर के अंदर, तो छोटा के लिखना है, छोटा के Q one Q two divided by क्या हो गया आर स्क्वायर।
वेयर के को जो है हम लोग बोलते हैं क्या, कूलम्स कांस्टेंट, कूलम्स कांस्टेंट। यहां पर बहुत सारा छोटा छोटा चीज है, एक एक करके पहले देखते जाते हैं, ठीक है। कूलम्स कांस्टेंट, इसका जो कुछ वैल्यू होता है वो डिपेंड करता है मीडियम पे, अलग अलग मीडियम। अभी जो चार्जेस जैसे अभी रखे हैं ना, वो रखा हुआ है कहाँ, वैक्यूम में। वैक्यूम बोलो या एयर बोलो, ठीक है, चलेगा, दोनों सेम हम लोग ट्रीट करते हैं। तो एयर या वैक्यूम में रखा हुआ है, लेकिन अलग अलग मीडियम में लेके चले गए, यानी वही चार्ज को उठा करके पानी में लेके चले गए या उठा करके शहद के अंदर लेके चले जाओ, तो भैया वो फोर्स का जो मैग्नीट्यूड आएगा वो अलग अलग आता है, यानी मीडियम पर डिपेंड करेगा, ठीक है। देखते हैं, तो पहले लिख देते हैं its value depends upon, depends upon medium, अलग अलग मीडियम में अलग अलग होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, लिखने वाले बच्चों क्या, एक तो इसका एसआई यूनिट में कुछ लिखने वाले हैं कि इसका क्या वैल्यू होता है, और दूसरा है कि सीजीएस यूनिट के अंदर इसका क्या वैल्यू होता है। हम स्टैंडर्ड अभी लेके चलेंगे किसके लिए, क्योंकि देखो मीडियम तो बहुत सारा हो सकता है ना, पानी है, दूध है, शहद है, बहुत सारा मीडियम। स्टैंडर्ड किसके लिए, वैक्यूम या एयर के लिए, ठीक है। तो फॉर एयर या वैक्यूम, तो यहां भी देखते हैं जरा, फॉर एयर या वैक्यूम क्या है। तो यहां पर बच्चों के का जो वैल्यू होता है वो होता है nine into ten to the power nine. कितना होता है, के का वैल्यू होता है nine into ten to the power nine. और सीजीएस में अगर चले जाए तो एयर या वैक्यूम में के का वैल्यू होता है कितना, वन, ठीक है। अच्छा, के का वैल्यू जो nine into ten to power nine है, एसआई यूनिट अगर हम लोग लिख रहे हैं तो बोले कि भाई वैल्यू तो ठीक है, इसका यूनिट क्या होगा, तो बोले कि जो फोर्स का भी मेरे पास फॉर्मूला आया हुआ है वो है K Q one Q two divided by R square, ठीक है। तो के का यूनिट जो है देखो क्या हो जाएगा, के का पहले फॉर्मूला देखें, F R square divided by क्या है, क्यू वन क्यू टू। अगर यूनिट की बात करें तो बच्चों देखो क्या होगा, फोर्स का एसआई यूनिट क्या होता है, न्यूटन, डिस्टेंस का मीटर, तो मीटर स्क्वायर, ये चार्ज चार्ज तो एसआई यूनिट है तो कूलम कूलम स्क्वायर हो गया, यानी जो के का वैल्यू आया हुआ है वो हो जाएगा न्यूटन मीटर स्क्वायर बटे क्या है, कूलम का स्क्वायर। ये होता है के का वैल्यू किसमें, एसआई यूनिट एयर या वैक्यूम के लिए। अच्छा, अगर सीजीएस में चले गए तो, तो फॉर्मूला ठीक है के का तो यही आया, देखते हैं जरा के का क्या आ रहा है, F R square divided by Q one Q two. देखो एफ आर स्क्वायर बटे Q one Q two. CGS unit में हम लोग जानते हैं, देखो फोर्स होता है क्या, डाइन, Force क्या होता है? डाइन, एसआई में न्यूटन, उधर में डाइन। डिस्टेंस को क्या बोलेंगे? सेंटीमीटर, तो सेंटीमीटर स्क्वायर हो गया। और चार्ज का क्या होता है इलेक्ट्रोस्टैटिक में? एसआई सिस्टम में होता है कूलम, और इधर जाके होता है स्टैट कूलम। बच्चों क्या बोलते हैं? स्टैट कूलम। ये सब जैसे लेक्चर वन में बता चुका हूं कि चार्जेस का ये सब क्या है, ठीक है। स्टैट कूलम का क्या हो जाएगा? होल स्क्वायर। यानी कि अगर ये बोलेंगे सीजीएस यूनिट में बताओ कि के का वैल्यू क्या होगा, तो वन डाइन सेंटीमीटर स्क्वायर पर स्टैट कूलम का होल स्क्वायर, ये हो जाता है किसका? के का वैल्यू। तो एयर या वैक्यूम के लिए ऐसा हो गया। अच्छा, अब आते हैं बच्चों, देखो क्या लिख लो अच्छे से। जो फोर्स का वैल्यू आया है वो है के क्यू वन क्यू टू बटे आर स्क्वायर। अब उस के के अंदर भी कुछ होता है, वो क्या होता है जरा देखते हैं। ये जो फोर्स का वैल्यू मेरे पास आया हुआ है K Q one Q two divided by R square, where जो के आया है ना nine into ten to power nine S I unit में, वो कैसे देखो जरा, वेयर के इक्वल टू एक और होता है बच्चों, वो होता है फोर वन बटे फोर पाई क्या होता है एप्सिलॉन नॉट. सर ये क्या हो रहा है बच्चों, अभी पहले क्या करके समझ लीजिए, फिर मैं बताऊंगा क्या क्या है, ठीक। के जो है ना वो एक और है वो फॉर्मूला उसके अंदर कि वन बटे फोर पाई एप्सिलॉन नॉट. ये भैया ये क्या है ये, तो इसको ना एप्सिलॉन एक्चुअली ऐसे देखो स्पेलिंग इसका है एप्सिलॉन बोलते हैं, एप्सिलॉन, ठीक है, एप्सिलॉन। और ये जो जीरो लगा तो उसको नॉट बोल रहे हैं, यानी जो के है ना वो भी खुल करके आया हुआ है, तो one by four pi epsilon naught. ये क्या है भाई एप्सिलॉन नॉट? तो बोलते हैं कि वेयर एप्सिलॉन नॉट जो है ये कहलाता है absolute permittivity, absolute permittivity of free space. इसको तो पूरा अंदर घुस करके समझने वाले हैं बच्चों कि ये है क्या परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस। और इसका खुद जो है एक वैल्यू होता है, देखो आज पहले लिख देता हूँ, बताता हूँ, eight point eight five four into ten to the power minus twelve इसका वैल्यू होता है। किसके लिए लिख रहे हैं देखो, फ्री स्पेस बच्चों, एयर या वैक्यूम बोलो, ठीक है, चलेगा। हालांकि स्टैंडर्ड सटीक बोले तो वैक्यूम है, लेकिन एयर या वैक्यूम के लिए दोनों के लिए ये वैल्यू होता है क्या सेम, ठीक है, इसलिए एयर या वैक्यूम, तो उसका वैल्यू होता है ये। अच्छा ठीक है, अगर इसको मैं खोल करके ऐसे लिखूं, जो के आया है वो आया है वन बटे four pi epsilon naught Q one Q two divided by R square. तो यूनिट की अगर बात करें तो क्या हो जाएगा, तो देखो एप्सिलॉन नॉट बराबर इधर फोर्स इधर, तो यूनिट अगर हम लोग लिखें तो देखो कैसे लिखेंगे, F equal to one by four pi epsilon naught Q one Q two divided by R square. तो देखना एप्सिलॉन नॉट बराबर क्या, इधर आ गया Q one Q two divided by four pi F R square, ठीक है। क्यू वन क्यू टू बच्चों देखो ऐसा यूनिट लिख रहा है चार्ज चार्ज, तो ये हो जाएगा कूलम का whole square divided by F R square, यानी कि न्यूटन मीटर स्क्वायर। यानी कि ऐसा यूनिट में अगर हम लिख रहे हैं, यूनिट अगर पूछा जाए तो ये क्या होगा, कूलम स्क्वायर, कूलम स्क्वायर बटे न्यूटन मीटर स्क्वायर। ये सब शुरुआती है और बहुत सारा छोटा छोटा पैरामीटर्स है। एप्सिलॉन not का यूनिट हो चाहे डायमेंशन हो, NEET में, JEE मेंस में, ये सब सब जगह आया हुआ है, तो बहुत हाई इंपॉर्टेंस का हो जाता है। अब ये सब राम कहानी पूरा हो गया, अच्छा ठीक है कि क्या है सर ये एप्सिलॉन not क्या है और उसका जो नाम है absolute permittivity of free space, उस फॉर्मूला के अंदर जो न्यूटन कूलम ने दिया वो क्यों दिया, उनको क्या जरूरत पड़ गया कि भाई वो जो है ना अलग से ऐसा कुछ ऐसे करके लगाना पड़ गया और उसका क्या सिग्निफिकेंस है, तो जरा उसका झलक देखते हैं बच्चों, ठीक है। देखो समरी अगर देखें तो हमने पूरा क्या पढ़ा अभी तक कि K Q one Q two divided by क्या है आर स्क्वायर, ठीक है। ये के जब खुलता है वो है वन बटे four pi epsilon naught Q one Q two divided by R square, ठीक है। हुआ क्या, ये जो है नामकरण हो अभी absolute permittivity of free space, यानी कि वैक्यूम में अब परमिटिविटी जो है ना कहीं ना कहीं देखो permission, permittivity, permission, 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 यानी कि जो कूलम ने एक्सपीरियंस किया वो क्या कि भाई दोनों चार्ज का वैल्यू ले लिए फिक्स्ड, ठीक है, दोनों के बीच में दूरी भी हमने रख लिया फिक्स्ड। अब एयर में रखे तो देखे कि कितना से धक्का दे रहा है, ठीक है, कैलकुलेट हो गया सब कुछ। वही दोनों चार्ज को सेम डिस्टेंस पर ले जाके पानी में रख दिए, फोर्स का वैल्यू घट गया। मान लो कि हवा में ना आ रहा था दस न्यूटन से धक्का दे रहा है, पानी में आठ न्यूटन आया, बोले यार घटा कैसे। मान लो शहद के अंदर लेके चले गए, समझने के लिए आपको बता रहा हूँ बच्चों, और गाढ़ा मीडियम लेके गए, हुआ क्या यार अब दो न्यूटन लग रहा है, तो बोले ओ इसको तो हमने चेंज किया नहीं, इसको भी चेंज किया नहीं, ये सब तो ठीक ठाक था, यानी फोर्स घट रहा है, घट रहा है, जैसे मीडियम में जाते हैं तो घटता है। तो सोचो अगर ये घट रहा है तो मीडियम में कुछ ना कुछ एक इन्वर्स रिलेशन ऐसा कुछ आना चाहिए बच्चों। अगर ये घटता हो तो जरूर इन्वर्स में, इसको तो हमने चेंज किया नहीं, तो यहाँ पर कुछ ना कुछ ऐसा नीचे में हो जो बढ़े तब जाकर के ये घटेगा। फोर पाई देखो कांस्टेंट है, यही क्या होता है ना, ये बढ़ जाता है किधर, इन मीडियम, इन मीडियम। यानी कि अगर समझने के लिए देखो आपको शॉर्ट में ऐसे बता दूं, वैक्यूम में क्या हुआ, एप्सिलॉन not है, ठीक है, फोर्स है ऐसा, जैसा ही पानी में अगर चले गए ना तो एप्सिलॉन का वैल्यू बढ़ जाता है, इससे क्या हो जाता है, फोर्स का वैल्यू घट जाता है, ठीक है। अगर एप्सिलॉन के अंदर ऐसे नॉट लिख रहे हैं बच्चों तो ये फ्री स्पेस या वैक्यूम के लिए बतलाता है, किसके लिए, वैक्यूम के लिए। और सिर्फ अगर कोई भी मीडियम में अगर चले गए, पानी में चले गए, शहद में चले गए, दूध में चले गए चार्ज को लेकर के, तो क्या लिखेंगे, तो सिर्फ एप्सिलॉन लिखते हैं। वो बतलाता है कि परमिशन इन वो मीडियम, ये मीडियम के लिए।
इसका पूरा डिटेल जिक्र हम लोग करने जा रहे हैं कब, अगला लेक्चर इसी पर होगा। एकदम पानी के अंदर घुस करके चार्ज को देखेंगे कि भाई तुम दोनों के बीच में ऐसा क्या हो रहा है जिसके कारण फोर्स घट गया, ठीक है। शहद के अंदर चले जाएंगे और विजुअलाइज करवाऊंगा आपको। तो अभी आप ये समझ सकते हो अलग मीडियम में ये अलग तरह का परमिशन देता है, कुछ बढ़ जाता है ऐसा जिसके कारण उस फोर्स को घटा देता है, ठीक है। तो इन्वर्स रिलेशन आया हुआ है इसलिए ऐसा कुछ है। सिंस ये बढ़ जाता है अलग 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 मीडियम में तो पूरा क्वांटिटी पता है कि चेंज हो गया, इसीलिए ये जो कूलम्स कांस्टेंट है डिपेंड्स अपॉन मीडियम, अलग अलग मीडियम में ये चेंज कर जाता है। तो अभी फिलहाल हम लोग इतना ये करते हैं बच्चों, ठीक है। चलिए देखते हैं graph of force versus distance, यानी क्या ग्राफ बनाएंगे, तो बोलेंगे if charges, if charges are kept constant, are kept constant, तब क्या होगा। देखो फोर्स इक्वल टू होता क्या है, K Q one Q two divided by क्या है आर स्क्वायर। अगर हम चार्जेस को कांस्टेंट ले लें तो ये तो कांस्टेंट ही है, फॉर ए गिवन मीडियम ये क्या है कांस्टेंट, चार्जेस को हमने कांस्टेंट ले लिया तो क्या हम कह सकते हैं F is inversely proportional to देखो आर स्क्वायर है, क्या है F is inversely proportional to R square, यानी जैसे जैसे डिस्टेंस आप बढ़ाओगे फोर्स क्या होते जाएगा, घटते जाएगा, ठीक है। तो ग्राफ कैसे बनेगा, तो ग्राफ बनाने का सबसे सही तरीका होता है, इसीलिए देखो हमेशा बोलता हूँ बच्चों बेसिक मैथमेटिक्स फॉर Physics जरूर पढ़ा हुआ होना चाहिए, जो मैंने पढ़ाया आप लोग के लिए हाइपरबोलिक ग्राफ कैसे होता है, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, ये सब कुछ जो है एकदम पढ़ा हुआ है उसके अंदर, ठीक है, ताकि आपको कहीं दिक्कत ना हो कैसे ग्राफ बनाए। तो एक बार आर इक्वल टू रखो जीरो, आर इक्वल टू रखो जीरो, तो वन बटे जीरो हो जाएगा इन्फिनिटी, यानी फोर्स किधर चल जाएगा एकदम ऊपर इन्फिनिटी लगे, ठीक है। आर इक्वल टू जीरो पे इन्फिनिटी। अच्छा जैसे जैसे आर बढ़ाते जाएंगे बढ़ाते जाएंगे बढ़ाते जाएंगे एकदम इन्फिनिटी चले जाओ, तो रखो आर इक्वल टू इन्फिनिटी, तो वन बटे इन्फिनिटी क्या हो जाएगा जीरो, यानी फोर्स बिकम जीरो। तो देखो यहाँ पर एकदम ऊपर और यहाँ जाते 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 एकदम टचेस एट का इन्फिनिटी। तो अगर आर एकदम इनफाइनाइट डिस्टेंस पर रख दिए ना, समझ लो कि यहाँ दिल्ली एक अमेरिका में रख दिए हैं, बहुत इनफाइनाइट डिस्टेंस के बराबर, तो फोर्स टेंडिंग टू जीरो ही हो जाएगा। तो ये हो गया इनवर्स रिलेशन। अब इस पर सवाल जो है छोटा छोटा वन मार्कर आप लोग से पूछा जाएगा Boards के लिए कि भाई इनवर्सली प्रोपोर्शनल है तो इसका मतलब क्या, अगर लिखोगे एफ टू बटे एफ वन तो इनवर्स रिलेशन है, तो ये हो जाएगा आर वन बटे are to का क्या हो जाएगा होल स्क्वायर। तो कभी देखो अगर बोलेगा ना कि distance between the two charges is doubled, तो बताओ कि फोर्स क्या हो जाएगा, तो आप इसमें जो है वैल्यूज रख करके बच्चों कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। कि डिस्टेंस बिटवीन डबल, तो शुरुआती है आर वन, नेक्स्ट में कितना होगा टू आर वन, तो भाई फोर्स क्या हो जाएगा, तो यहां से डायरेक्ट कर सकते हैं, अगर डबल हो गया तो देखो टू टू जा फोर, तो फोर्स बिकम्स वन बटे फोर टाइम्स। अगर ट्रिपल हो गया दोनों के बीच में डिस्टेंस ट्रिपल, तो वन बटे थ्री का होल स्क्वायर कितना हो जाएगा नाइन, यानी फोर्स विल बिकम वन बटे नाइन टाइम्स। तो इस फॉर्मूला से हम कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। उम्मीद है कि समझ में आया होगा।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं, छोटा छोटा चीज है। वन कूलम को कैसे डिफाइन करेंगे और वन स्टैट कूलम को हम डिफाइन कैसे करेंगे। अब हमारे पास फॉर्मूला आया हुआ है, तो वन कूलम समझ में आ रहा है कि एसआई यूनिट है, ठीक। बोलते हैं लेट दो चार्जेस है, कैसे डिफाइन करो कि वन कूलम का चार्ज है, तो हम करते क्या है, लेट दोनों चार्ज को जो है ना वही वैल्यू का ले लिए, सेम वैल्यू, ठीक है, और दोनों को प्लेस करते हैं वन मीटर डिस्टेंस अपार्ट पर। तो देखो फॉर्मूला अभी जो हमारे पास है वो है K Q one Q two divided by R square. हमको वन कूलम डिफाइन करना है, यानी कि एसआई यूनिट लेकर मतलब सॉल्व किया जाए इसको। एसआई यूनिट में के का वैल्यू कितना होता है बच्चों, nine into ten to power nine. Charges अगर ले रहे हैं वन कूलम, यानी कि if Q one equal to Q two, अगर हमने सेम नेचर ले लिया, ठीक है, वन कूलम, डिस्टेंस अगर हम रख देते हैं कितना, वन मीटर, एसआई यूनिट है, वन मीटर सेपरेशन, तब देखो होगा क्या, फोर्स बराबर आ जाएगा के, के का वैल्यू कितना होता है nine into ten to the power nine. ये तो वन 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 है, यानी कि सब one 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 हो गया, तो ये मेरे फोर्स कितना आ जाएगा पता है, इतना न्यूटन। यानी कि किसको हम लोग बोलेंगे कि भाई चार्ज वन कूलम है, तो बोलेंगे when two equal charges similar nature का अगर वन मीटर डिस्टेंस पर रखा हुआ है, आप उसको छोड़ दोगे ना तो वो एक दूसरे को धक्का देगा, कितना न्यूटन से, nine into ten to the power nine newton से अगर धक्का दिया, कितना से, nine into ten to power nine newton से, तो समझो कि वो जो फोर्स है वो कितना है, वन कूलम है ये, ठीक है, बड़ा सिंपल। तो it is that amount of charge that repels an equal and similar charge with a force of nine into ten to power nine newton when placed in vacuum at a distance of one metre from it, ठीक है। अब जैसे वन कूलम को आपने डिफाइन किया ना, अब देखो बच्चों है क्या ना, एनसीईआरटी के अंदर जो भी चीज़ है हम लोग सब चीज़ कवर इसलिए करते हैं क्योंकि पता है बहुत बेसिक चीज़ है भाई, कहीं भी अगर आ जाए ना तो ऐसा ना हो कि सवाल आपसे ना बने उससे रिलेटेड कि क्या है ऑप्शन बेस्ड, चाहे वो थियोरेटिकल हो चाहे न्यूमेरिकल हो चाहे बहुत अच्छे न्यूमेरिकल क्यों ना हो, हर तरफ से हम लोग को आना चाहिए। वन स्टैट कूलम कैसे डिफाइन करोगे, तो ये सीजीएस यूनिट है, तो सीजीएस यूनिट में हम लोग कैसे बोलेंगे, एफ इक्वल टू होता है K Q one Q two divided by R square, ठीक है। वन स्टैट कूलम बोलना है यानी कि सब सीजीएस सीजीएस सीजीएस। अच्छा तो सीजीएस में देखो क्या बोलेंगे, सेम नेचर का ले लेते हैं, लेट इतना इतना दोनों सेम नेचर का है, वो है वन स्टैट कूलम। डिस्टेंस ले लेते हैं वन सेंटीमीटर, यानी दो चार्जेस को वन सेंटीमीटर अपार्ट अगर रखेंगे तो होगा क्या, देखो वन वन ये भी वन, तो फोर्स जो आ जाएगा एसआई यूनिट में के का वैल्यू क्या होता है बच्चों, वन, तो वन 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 रखेंगे तो ये आ जाएगा कितना, वन डाइन, क्योंकि सीजीएस में हम जानते हैं के का वैल्यू कितना होता है वन, यानी वन स्टैट कूलम हम उसको बोलेंगे कि when similar charges are placed at a distance of one centimetre apart रख दोगे तो वो दोनों एक दूसरे को धक्का देगा, कितना से, वन डाइन से। तो समझो कि वो जो चार्जेस है वो वन स्टैट कूलम रखा हुआ है। तो इसको वन स्टैट कूलम बोलो या one electrostatic unit of charge बोलते हैं। Is that charge which repels an identical charge in vacuum at a distance of one centimetre from it with a force of कितना, वन डाइन। ठीक है, एकदम छोटा सा चीज। चलिए, Coulombs law जो है उसका एक लिमिटेशन है भाई। क्या क्या लिमिटेशन है? सबसे पहला हम लोगों ने देखा था कि the electric charge must be at rest, सबसे पहला तो यही है, मूविंग चार्ज नहीं होना चाहिए। दूसरा, electric charges must be point charge, तो ये relative term with respect to distance है। तीसरा देखो क्या है, बड़ा काम का चीज, कि बोलता है कि सेपरेशन बिटवीन द जो चार्जेस है Q1 Q2 आपने जो लिया है आर, डिस्टेंस जो है ये Q1 और Q2 और दोनों के बीच में सेपरेशन, दिस सेपरेशन जो है मस्ट बी बच्चों ग्रेटर देन क्या होना चाहिए, द न्यूक्लियर साइज, यानी कि 10 to the power minus fifteen metre से ग्रेटर ही होना चाहिए, ये कंडीशन है Coulombs law के लिए। इसका क्या मतलब है भाई? <laughs> ग्रेटर, अच्छा कम हो जाएगा तो क्या होगा, यहां देखते हैं। एटम है, एटम के अंदर न्यूक्लियस एकदम छोटा सा, न्यूक्लियस का जो साइज होता है यानी कि रेडियस होता है वो ऑर्डर जो है ना ten to power minus fifteen metre का होता है। कितना होता है बच्चों, ये रेडियस कितना होता है, ten to the power minus fifteen metre का। और उसके बाहर पता है ऑर्बिट्स है, इलेक्ट्रॉन गोल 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 घूमता है। तो पूरा एटम का अगर हम रेडियस देखें तो वो जो ऑर्डर होता है कितना ऑर्डर का एटम का पूरा, ये ten to the power minus ten metre का होता है। तो ये ज्यादा है, ये वाला क्या है, बहुत कम। बोलता है क्या, देखो न्यूक्लियस के अंदर आपको पता है कि प्रोटॉन है पॉजिटिवली चार्ज्ड, और इस न्यूक्लियस के बाहर अगर चले जाए तो वहां इलेक्ट्रॉन्स है और प्रोटॉन कैसा है, पॉजिटिवली चार्ज। तो बोलता है न्यूक्लियर साइज के जो है ten to power minus fifteen metre, अगर इसे दूर कम से कम अगर चार्जेस रखा हुआ हो ना, जैसे पॉजिटिव नेगेटिव, तो ये दोनों के बीच में जो फोर्स लगेगा वो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स कहलाएगा, कूलम फोर्स, फॉर्मूला लगा सकते हैं। लेकिन जैसा ही न्यूक्लियर के अंदर अगर आ जाए, उससे भी कम दूरी में अगर लेते चले आए इलेक्ट्रॉन्स मान लो प्रोटॉन्स को, तब जो फोर्स लगेगा they are not Coulomb force, वो हो जाता है न्यूक्लियर फोर्स कहलाता है, बहुत स्ट्रांग फोर्स होता है, जिसका कि पूरा डिटेल हम लोग मॉडर्न Physics के अंदर पढ़ेंगे। तो ये दिमाग के अंदर बच्चों रहना चाहिए, थियोरेटिकली कॉन्सेप्ट है, ठीक है। उसके अंदर आया, जैसे अंदर में है प्रोटॉन प्रोटॉन, तो भाई उसी न्यूक्लियस साइज के अंदर दो प्रोटॉन रखा हो तो दोनों के बीच में कौन सा फोर्स लग रहा होगा, है ना। ऐसा नहीं बोल देंगे प्रोटॉन प्रोटॉन, अच्छा रिपल्सिव फोर्स है, वाह लग रहा होगा कूलम फोर्स और हम लगा देंगे, नहीं, गलत हो जाएगा। वो इस साइज के अंदर आ गया ना तो न्यूक्लियर फोर्स लगेगा, ठीक है। देखो बिकॉज फॉर डिस्टेंस इतना less than ten to power minus fifteen, the strong nuclear force dominates जो है ओवर द इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, बहुत स्ट्रॉन्ग फोर्स होता है।
ये अब आते हैं बच्चों, देखो ग्रेविटेशन एंड इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पर बेस्ड क्या है सवाल, क्या बोला गया देखो, find the ratio of electrostatic force and gravitational force between two protons placed at certain distance apart. दो प्रोटॉन रखा हुआ है, तो यहाँ भी प्रोटॉन, यहाँ भी proton, let certain distance apart रखा हुआ है। हमसे पूछा है कि इलेक्ट्रिक फोर्स और ग्रेविटेशनल फोर्स का जो है रेशियो बताना है कि कितना होगा, ठीक है। देखो पहला लेक्चर के अंदर सारे इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन का चार्ज क्या होता है, मास क्या होता है, वो सारा कुछ लिखाए थे ना, तो आपको वो याद रखना पड़ेगा क्योंकि वो हमें कभी भी जरूरत पड़ सकता है। तो आ, कभी क्या आज ही जरूरत पड़ गया। इलेक्ट्रिक फोर्स कैसे लिखेंगे, तो हम जानते हैं कि क्या है, K Q one Q two divided by क्या है R square divided by gravitational force कैसे लिखोगे, G M one M two divided by R square. तो यहाँ पर जो है मास ऑफ द प्रोटॉन क्या होता है और चार्ज ऑफ द प्रोटॉन क्या होता है। मास ऑफ प्रोटॉन घर के अंदर की बात है, घर के अंदर में जो भी रहता है उसका सेम मास होता है जो कि वन एम यू के भी बराबर है। वो कितना है one point six seven into ten to the power minus twenty seven K G. और चार्ज ऑन द प्रोटॉन जो है, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन पर सेम चार्ज कितना, one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. तो हम रखते हैं जरा, देखो सेम डिस्टेंस अपार्ट पर है तो आर स्क्वायर आर स्क्वायर चला गया, के तो एसआई यूनिट में अभी हमने देखा nine into ten to the power nine आता है। चार्जेस क्या है, सिंस दोनों का सेम है तो क्यू क्यू तो क्यू स्क्वायर हो जाएगा। मास दोनों प्रोटॉन ही है तो एम पी एम पी है ना, तो एम पी का होल स्क्वायर, यानी हम लोग बोल सकते हैं सेम है बच्चों, तो charges 1.6 point six into ten to the power minus nineteen का whole square divided by G का value 6.67 into ten to the power minus eleven, masses जो भी सेम है 1.67 into ten to the power minus twenty seven का क्या हो गया होल स्क्वायर। ठीक है, कैलकुलेट करते हैं जरा इसको, देखो क्या आता है और बड़ा अच्छा एक रिजल्ट हमारे पास आ जाएगा। ये जो ग्यारह है ऊपर चला गया तो ग्यारह नौ बीस, तो nine divided by six point six seven को हम लोग सेवन लिख देते हैं into ten to the power ये हो गया बीस। ये देखो ये भी होल स्क्वायर, ये भी होल स्क्वायर, ये भी 1.6 1.6। ऐसा करते हैं कि भाई आप दोनों ब्रैकेट के अंदर आ जाएंगे क्या, दोनों होल स्क्वायर ही है, तो ऊपर है 1.6 point six into ten to the power nineteen, नीचे है 1.67 into ten to the power minus twenty seven. देखो कैलकुलेशन धीरे धीरे बच्चों सीखते चल जाओगे, ठीक है, थोड़ा मोड़ा अप्रोक्सीमेशन कर करके जो है ना कैलकुलेट किया जाता है। देख रहे हो ये 1.6 1.6 उड़ा दो दोनों, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है एकदम, क्योंकि डेसिमल के बाद का ये गया टेन टू पावर ट्वेंटी सेवन ऊपर गया। ये क्या लिखोगे, नौ बटे सात तो हो जाएगा सात का सात, ठीक है, दो यानी बीस, सात दूनी चौदह, यानी one point two into ten to the power twenty. और ये हो जाएगा देखो सत्ताईस ऊपर चला जाएगा बच्चों, सत्ताईस माइनस इतना तो नौ आठ आठ, और उसका होल स्क्वायर है तो टेन टू द पावर कितना हो जाएगा सिक्सटीन, आठ दूनी सोलह।
ठीक, तो ये हो जाएगा 1.2 point two into ten to the power कितना आ रहा है, छत्तीस। ये आया है मेरा electrostatic divided by gravitational force जो है ये। तो ठीक है, ये वैल्यू जो भी आ सकता है ना, हो सकता है डेसिमल डेसिमल थोड़ा सा अलग हो लेकिन कुछ चलेगा। ऑर्डर कितना है, ten to power thirty six times, यानी दो प्रोटॉन अगर सेम डिस्टेंस पर रखा हुआ हो तो दोनों अट्रैक्ट करेगा ग्रेविटेशन के अकॉर्डिंग, या दोनों रिपेल करेगा कूलम के अकॉर्डिंग। जैसे बोले थे ना ग्लास रड रब्ड विथ जो है सिल्क के रब करने के बाद पेपर के पास लाएं तो क्या करेगा, मासेस भी दोनों है और दोनों चार्जेस भी है। तो देखो यहां से कुछ पता चलता है बच्चों, अट्रैक्शन दिखता नहीं है ग्रेविट, लेकिन रिपल्सन हमें दिख जाता है। इलेक्ट्रिक वाला जो है ना ये है 1.2 point two into ten to the power thirty six times gravitational force है। इसका मतलब क्या है भाई, ten to power thirty six times का मतलब हो गया कि इलेक्ट्रिक फोर्स जो है बहुत लार्ज होता है in comparison to gravitational force. ठीक है, तो ये है कि electric force is very very large in comparison to क्या है, ग्रेविटेशनल फोर्स। तो अगर जो मासेस, जैसे हमने प्रोटॉन लिया, अगर मासेस बहुत छोटा होगा, ठीक है, तो दोनों के बीच में मासेस बहुत छोटा होना चाहिए। अब ऐसा नहीं कि बच्चों सन ले लिया और पृथ्वी ले लिया तो भैया पता है उसके पास तो ग्रेविटेशनल फोर्स दिखेगा हमको, ठीक। अगर मासेस बहुत छोटा हो तो हम लोग जनरली ग्रेविटेशनल फोर्सेस नेग्लेक्ट कर देते हैं और सिर्फ और सिर्फ कंसीडर करते हैं किसको, इलेक्ट्रिक फोर्स को, ठीक है, एक चीज। चलो अब देखो ग्रेविटेशनल फोर्स और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स बिल्कुल कुछ कुछ सिमिलैरिटी है, कुछ कुछ डिफरेंसेस है। क्या है सिमिलैरिटी, क्या है डिफरेंस, वो देखते हैं। जैसे कि मैंने आप लोगों को बोला था ना कि वर्क एनर्जी पावर में कंजर्वेटिव फोर्स जरूर पढ़ लीजिएगा, work energy theorem, conservation of mechanical energy, ये तीन लेक्चर यूट्यूब में जरूर टाइप करके पढ़ लीजिएगा बच्चों। Work energy theorem Physics Linx लिख लीजिए यूट्यूब में, conservation of mechanical energy Physics Linx, और एक है conservative force and non conservative force Physics Linx. Minimum कुछ भी नहीं पढ़ा हुआ तो ये सब जरूर पढ़ करके रखिए, ठीक, तो बड़ी हेल्प करेगा। जैसे ग्रेविटेशनल फोर्स भी और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की बात करें तो सबसे पहले बोले देखो जरा है ना, देखो इनवर्स स्क्वायर लॉ ये भी होल्ड करता है तो ये भी होल्ड करता है, तो हम लोग क्या बोलेंगे, इट होल्ड्स इनवर्स या it follows inverse square law, ऐसे लिख लो, इट फॉलोज क्या है, inverse square law, square law. तो it also follows, it also follows क्या है, इनवर्स स्क्वायर लॉ, ठीक। एक तो ये हो गया। दूसरा क्या बोलेंगे, जैसे इनवर्स स्क्वायर लॉ फॉलो किया, यहां देखो ये जी का जो वैल्यू होता है ना ये through out universal gravitational constant है, कहीं चेंज नहीं होता। लेकिन ये जो है पता है अलग अलग मीडियम में अलग अलग परमिशन देता है, यानी जो के आएगा वो क्या है, डिपेंड्स ऑन मीडियम। तो बोलेंगे क्या, ये जो ग्रेविटेशनल फोर्स है it is independent of the medium, it is independent of the medium, क्योंकि जी कांस्टेंट होता है। लेकिन मीडियम, लेकिन ये जो है it depends upon medium, it depends upon medium. ठीक है, समझ में आ रहा है बच्चों। चौथा अगर देखें हम लोग क्या, तो पता है ये हमेशा कैसा होता है, अट्रैक्टिव फोर्स ही होता है, लेकिन ये अट्रैक्टिव भी हो सकता है और रिपल्सिव भी हो सकता है, based upon the nature of the charge. ठीक, तो बोलेंगे डायरेक्ट लिखता हूं always attractive, always attractive, attractive, लेकिन ये जो है क्या हो सकता है, अट्रैक्टिव और रिपल्सिव बोथ, अट्रैक्टिव और रिपल्सिव बोथ, अट्रैक्टिव और रिपल्सिव क्या है, बोथ, दोनों हो सकता है। पांचवा अगर देखें तो हमें पता है कि ग्रेविटेशनल फोर्स बोलो चाहे इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स बोलो, ये सब होता है कंजर्वेटिव फोर्स, और कंजर्वेटिव फोर्स रास्ते पर डिपेंड नहीं करता है, डायरेक्ट इनिशियल और फाइनल पॉइंट पर। तो इसका जिक्र हम लोग पोटेंशियल एनर्जी जब पढ़ेंगे, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी, तो वहां पर आएगा, लेकिन अभी फिलहाल जो है हम लोग लिख के रख लेते हैं कि ये जो कैसा फोर्स है, कंजर्वेटिव फोर्स, कंजर्वेटिव फोर्स, तो ये भी कैसा है, कंजर्वेटिव फोर्स। और जो वर्क एनर्जी पावर में पढ़े हैं सेम तरह का जो है यहां पर भी कैलकुलेशन फॉर्मूला सब होगा। जैसे कंजर्वेटिव फोर्स है तो बस पता है कि वर्क एनर्जी पावर में आपके कॉपी के कवर के ऊपर मैंने कुछ लिखाया था, याद आ रहा है क्या लिखाया था, work done by conservative minus delta U. <laughs> इससे आठ दस चैप्टर पूरा Physics में इससे सवाल बनेगा। तो वर्क डन बाय कंजर्वेटिव ये हो जाएगा माइनस डेल्टा यू, क्या है, पोटेंशियल एनर्जी, यानी कि कंजर्वेटिव कौन है, ग्रेविटेशनल फोर्स, ये माइनस डेल्टा यू होगा। तो भैया इधर भी ये चीज चलेगा, ब्रह्मास्त्र जो फॉर्मूला हमारे लिए है कि वर्क डन बाय कंजर्वेटिव, यानी यहां पर है work done by electric force जो है यह भी हो जाएगा कितना, माइनस डेल्टा यू के बराबर। हालांकि बताऊंगा जब पोटेंशियल एनर्जी आएगा, लेकिन आप लोग वर्क एनर्जी पावर का वो जरूर देख करके रखिए बच्चों। तो ये तो हो गया। सेवेंथ अगर देखें जो लास्ट पॉइंट होगा कि जैसे ही कंजर्वेटिव और ग्रेविटेशनल और इलेक्ट्रोस्टैटिक पूछा जाता है तो एक पूछता है कि एक्सटर्नल एजेंट कितना काम करेगा। तो यहां पर हम लोग बोलते हैं कि work done by external agent जो है होता तो है टोटल मैकेनिकल एनर्जी यानी काइनेटिक प्लस पोटेंशियल। तो भैया यहां भी work done by external agent हो जाएगा कितना, काइनेटिक प्लस पोटेंशियल। लेकिन हमेशा चाहे देखोगे मासेस को स्लोली मूव किया जाता है, स्लोली अगर उठाते हैं, ठीक है, स्लोली का मतलब क्या, वेलोसिटी जीरो, यानी काइनेटिक एनर्जी सब क्या हो जाएगा, इनिशियल फाइनल सब, सब जीरो। तो no change in kinetic energy takes place, only potential energy में ये होता है। तो जैसे मासेस को हमेशा स्लोली मूव किया जाता है, अब पूरा इलेक्ट्रोस्टैटिक में भी देखोगे आगे के लेक्चर्स में चार्जेस को भी अब स्लोली मूव करेंगे, यानी पूरा छपाई कार्यक्रम होने वाला है वर्क पावर एनर्जी ग्रेविटेशन और इलेक्ट्रोस्टैटिक्स। तो यहाँ क्या बोलेंगे, if masses moved slowly, इफ क्या हमेशा होता है, इफ मासेस मूव्ड स्लोली, तो भैया चेंज इन काइनेटिक एनर्जी तो नहीं होगा कुछ भी, तो यहाँ पर वर्क डन बाय एक्सटर्नल जो हो जाएगा किसके बराबर हो जाएगा, सिर्फ और सिर्फ पोटेंशियल एनर्जी के हो जाएगा, क्योंकि change in kinetic energy zero है। यहाँ पर भी बोल देंगे क्या, if charges are moved slowly, if charges are moved slowly slowly then change in kinetic energy तो नहीं होगा, स्लोली मतलब पता है zero zero, therefore work done by external सिर्फ और सिर्फ यहाँ क्या बचेगा, पोटेंशियल एनर्जी के बराबर। ठीक, तो ये आगे के लेक्चर्स में आएगा, लेकिन अभी आ रहा था तो सिमिलरिटी थोड़ा सा समझ में आया कि अच्छा कैसे है। यहाँ तक कि सारे ग्रेविटेशन का फॉर्मूलाज और इलेक्ट्रोस्टैटिक का फॉर्मूला सब सिमिलर सेम है <laughs> जो जो इतना वहाँ पढ़े थे ये। ठीक, चलिए एक एक करके देखते हैं। अब जो लेक्चर वन में अभी हमने पढ़ा एटम्स और आयंस का कॉन्सेप्ट पढ़े थे, sodium positive ion, chlorine negative ion, ये तो इलेक्ट्रोस्टैटिक में उस पर सवाल बेस्ड कैसे, और ये सवाल देखो NEET में आया हुआ है बच्चों। ठीक है, देखो two positive ions each carrying a charge Q, तो भाई पॉजिटिव आयंस का मतलब क्या होता है, हम लोग जानते हैं जैसे सोडियम है, एक इलेक्ट्रॉन वहां निकला तो एक प्लस, कैल्शियम से दो इलेक्ट्रॉन निकला तो टू प्लस, तो आयंस बनता है। तो बोल क्या रहा है, two positive ions each carrying a charge Q, इसका मतलब कि एक है एक है, ये भी चार्ज क्यू कैरी कर रहा है, ये भी चार्ज क्यू कैरी कर रहा है। ठीक, are separated by a distance D, दोनों के बीच में सेपरेशन डिस्टेंस डी है। If F is the force of repulsion between the ions, positive ion है, रिपल्सन फोर्स होगा, तो ये भी एफ इसको धक्का देगा, ये भी एफ इसको धक्का देगा। बोलता है क्या, then the number of electrons missing from each ion will be क्या, कितना इलेक्ट्रॉन इससे मिस कर रहा है, तभी तो पॉजिटिव आयंस होगा। एक इलेक्ट्रॉन निकलता है तो प्लस वन ई, दो निकला तो प्लस टू ई, कितना इलेक्ट्रॉन निकला हमें नहीं पता, लेट एन इलेक्ट्रॉन्स, तो कितना हो जाएगा प्लस एन ई, यानी ये जो चार्ज है एक्चुअली कितना है प्लस एन ई, ये भी जो चार्ज है कितना हो जाएगा प्लस एन ई। ठीक है, क्योंकि दोनों पर चार्ज क्या है सेम, इसीलिए क्या है सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स दोनों से निकला होगा, तो ऐसा ऐसा आया। तो बोला क्या बताओ कि क्या होगा, तो ठीक है फोर्स ऑफ रिपल्सन है बच्चों, तो अभी हमने पढ़ा एफ इक्वल टू क्या होता है K Q one Q two divided by R square. ये आर हमारे लिए डिस्टेंस डी डी दे के रखा है, तो कैलकुलेट कर लेते हैं। ऑप्शंस देखो कैसे दे के रखा है, four pi epsilon naught use किया हुआ है, है ना, तो हम इसको करते हैं कैलकुलेट। वन बटे four pi epsilon naught Q one Q two, तो ये क्या है प्लस एन ई, तो एक और है क्या एन ई, यानी N E N E N E का होल स्क्वायर हो जाएगा। और फॉर्मूला में कभी भी प्लस माइनस लिखने की ज़रूरत है नहीं, पॉइंट टू बी नोटेड, लिखने की जरूरत है नहीं, सिर्फ मैग्नीट्यूड लिखिए, डिवाइडेड बाई डी स्क्वायर। तो कितना आ जाएगा देखो एन ई एन ई हम डायरेक्ट लिख दे बच्चों, एन ई का मतलब एन स्क्वायर ई स्क्वायर, हमें एन स्क्वायर कैलकुलेट करना, तो ये हो जाएगा एफ डी स्क्वायर, देखो divided sorry F D square four pi epsilon naught divided by क्या है ई स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा एन स्क्वायर, रूट लगा दें तो ये आ जा रहा क्या एन।
चलेगा, बहुत आसान छोटा सा सवाल था। Four pi epsilon naught F D square multiply कर दो, डिवाइड बाई ई स्क्वायर, या रहा है कौन सा ऑप्शन है, root under F D square, F D square four pi epsilon naught बटे, सॉरी ये नहीं, ई स्क्वायर है ना, तो ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्या है, कंडक्शन एंड इलेक्ट्रोस्टैटिक्स। ये फ्रॉम लेक्चर टू जो हमने पढ़ा मेथड्स ऑफ चार्जिंग में कैसे चार्ज डिस्ट्रीब्यूट होता है कंडक्शन में। ठीक, देखिए को कहाँ ये सब सवाल नहीं आया हुआ है, चाहे आप Boards में ले लो तो बहुत बार रिपीट होता है Boards के अंदर, NEET में, JEE मेंस में, हर जगह पे इससे रिलेटेड सवाल बच्चों है, तो बड़ी इंपॉर्टेंट है। देखते हैं, टू आइडेंटिकल, आइडेंटिकल वर्ड बोल दिया, ठीक, two identical copper spheres A and B, A है बी है, each having charge Q are separated by distance D, each having charge कितना है Q are separated by distance कितना है D, repel each other by a force F, ये दोनों एक दूसरे को धक्का दे रहा है कितना से, F से, आइडेंटिकल है। बोलता है third sphere of the same size, same size का आता है यानी वो भी क्या है आइडेंटिकल, तो third sphere of the same size but uncharged, यानी लेट को तीसरा स्फीयर है सी, तीसरा स्फीयर है कोई सी सेम साइज का, लेकिन ये अनचार्ज्ड है यानी इसके ऊपर कोई चार्ज नहीं है, ठीक है। Is brought in contact with the first, first मतलब कौन, ए, यानी कैसे कैसे हो रहा है बच्चों, इसको जो है ना सी जो अनचार्ज है उसको कांटेक्ट में लाता है किसके साथ, ए के साथ। ठीक, हमको पता है कि आइडेंटिकल अगर हो और जैसे ही टच कराएंगे एवरेज हो जाता है, आइडेंटिकल हो तो average, point to be noted, लेकिन अगर अलग अलग साइज का हुआ तो भैया अलग अलग हुआ। पहले ए के साथ टच कराते हैं first, then brought in contact with the second, अच्छा ठीक है, and finally remove from both. बोलता है what is the new force of repulsion between A and B. Option देख रहे हो एफ के टर्म्स में ही दिया हुआ है, ठीक है, तो हम लोग निकालते हैं। सबसे पहले किसके साथ, ए के साथ टच कराएं, then brought in contact with the second, ठीक, पहले जब ए के साथ कराएंगे, ए के पास चार्ज था क्यू, तो जैसे ही टच कराएंगे अब दोनों पर जो चार्जेस होगा वो क्या हो जाएगा, देखो ए पर Q plus zero by two, जो भी होता है हम जानते हैं एवरेज हो जाएगा Q plus zero by two, इस पर भी हो जाएगा Q plus zero by two, यानी कि इस पर आ रहा है Q बटे टू, इस पर आ रहा है कितना Q बटे टू, तो ये है C, ये है A, यानी A और C पर जो चार्जेस हो गया ऐसा ऐसा। ठीक, सेकेंड स्टेप में क्या बोला, C को लेकर के गए पहले फर्स्ट से टच कराएं, तो टच कराए तो C के पास ऐसा हो गया। अब C को लेके जाते हैं सेकेंड से टच कराते हैं, तो भैया अब मेरे पास जो है C, C जो है उसके पास चार्ज कितना है Q बटे टू, और इसको टच करा है किसके साथ, B के साथ, B के पास चार्जेस है कितना Q। अब दोनों के पास क्या होगा, फिर से एवरेज।
यानी अब बी के पास कितना, सी के पास कितना जो है, तो क्यू प्लस क्यू बटे टू कर दिए बटे टू, एवरेज ऐसे निकलता है ये प्लस ये बाई टू, तो ये प्लस ये बाई क्या हो जाएगा टू, कितना आ रहा है देखो टू प्लस वन कितना हो जाएगा थ्री क्यू बटे दो दूनी चार, तो ये भी थ्री क्यू बटे फोर हो गया, ये भी थ्री क्यू बटे फोर हो गया। यानी कि फाइनली जो है देखो ए के पास तो ये है, सी के पास अब अलग हो गया, बी के पास ये। बोलता क्या है, what is the new force of repulsion between A and B. तो भैया ए के पास कितना है अब क्यू बटे टू और बी के पास कितना है थ्री क्यू बटे फोर। तो बोलेंगे ए के पास अब मेरे पास है देखो कितना क्यू बटे टू और बी के पास जो है अब कितना हो गया है थ्री क्यू बटे फोर। तो बोलता है दोनों के बीच में क्या फोर्स ऑफ रिपल्सन होगा। तो बच्चों force of repulsion let it be, तो डिस्टेंस क्या है, डिस्टेंस के बारे में कुछ तो बोला नहीं, टच करके क्या करते तो यानी कि सेम डिस्टेंस पर रखा हुआ, तो बताओ कि क्या बोलेंगे। शुरू में जो एफ था क्यू क्यू, तो बोलेंगे एफ बराबर क्या लिख सकते थे हम लोग, K Q one Q two, charges same है तो आ जाएगा Q Q Q square, K Q one Q two बटे आर स्क्वायर, ये हो गया, दिस इज एफ। अब हम लोग निकालते हैं नया फोर्स क्या होगा, तो बोले के क्यू वन है ऐसा, क्यू टू है ऐसा, K Q one Q two divided by दोनों के बीच का डिस्टेंस क्या होगा सेम, ठीक है, डी स्क्वायर। तो हम लोग कैसे लिख सकते हैं, चार दूनी आठ, तीन, तो तीन बटे आठ K Q square divided by D square. भाई के क्यू स्क्वायर बटे डी स्क्वायर जो है वो ओरिजिनल एफ के बराबर है, यानी ये कितना आ जाएगा थ्री बटे एट एफ, ठीक। तो DPP के अंदर ना मैं एक वैल्यू बेस्ड पर ये वाला सवाल दूंगा, तो आप लोग उसको कैलकुलेट करना और फिर कैलकुलेशन का जो है कैसे फास्ट कैलकुलेट कर सकते हो और ऑप्शन को ट्रिक मतलब टिक कर सकते हो बाय ट्रिक <laughs> तो वो भी जो है DPP के अंदर सिखाऊंगा बच्चों, हर जगह से सीखते चलो। Three by eight F, three by eight F कहाँ है भाई, थ्री बाई एट एफ ये है ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्या है टाइप में देखो, maxima minima and electrostatics type wise. Maxima minima हम लोग पढ़े हैं बेसिक मैथमेटिक्स फॉर Physics के सबसे लास्ट लेक्चर नंबर 15 होगा, तो जो भी बच्चे नहीं देखे हैं ना, अगर फीलिंग नहीं अटैच है कि मैक्सिमा मिनिमा क्या होता है तो फीलिंग अटैच कर लीजिएगा, यूट्यूब में टाइप कर लीजिएगा बच्चों मैक्सिमा मिनिमा Physics Linx, ठीक है, वो वीडियो आ जाएगा, देखिएगा। चलिए देखते हैं क्या है। बोलता क्या है, ये charge capital Q is divided on two objects. Charge Q है, इसको डिवाइड किया जाता है दो ऑब्जेक्ट पर। अच्छा ठीक है, find the value of the charges on the two objects, कितना कितना चार्ज दोनों पर होगा, so that force between them is maximum. वो दोनों के बीच में जो फोर्स लगेगा वो मैक्सिमम हो। जब भी कभी Physics के अंदर बोले ना मैक्सिमम हो तो समझ में आ जाना चाहिए ओ मैक्सिमम मिनिमा का कुछ कुछ लगने वाला है, ठीक है।
तो दोनों ऑब्जेक्ट पर कितना चार्ज डिस्ट्रीब्यूट करेंगे हमें तो नहीं पता, तो टोटल है क्यू, तो लेट एक पर चार्ज आता है क्यू, तो दूसरा पर क्या हो जाएगा, तो मान लो ये दस रुपया, यहाँ गया दो, तो वहाँ कितना आएगा आठ, तो दस में से दो माइनस कर दो तो इस पर आ गया इतना। ये दोनों के बीच में लेट कुछ सेपरेशन है, लेट इट बी आर, बोलता है दोनों के बीच में जो फोर्स होगा ना वो मैक्सिमम हो। इन दोनों के बीच में फोर्स क्या लगेगा, फोर्स हो जाएगा के क्यू वन क्यू टू बटे आर स्क्वायर, ये हो गया। फोर्स को हमको करना है मैक्सिमम, तो मैक्सिमा मिनिमा का कॉन्सेप्ट ही यही होता है कि किसी एक चीज को मैक्सिमा या मिनिमा पूछा जाता है कि इसको मैक्सिमम करना है, बताओ कि कहां पर, या बताओ कि किस मतलब इस चीज का किस वैल्यू पर वो मैक्सिमम होगा। हमेशा यही दो चीज किया जाता है, एक वैल्यू पूछता है और एक बोलता है कि इसको मैक्सिमम करना है। ठीक है, देखो आ गया, थोड़ा सा झलक देख लेते हैं, y वर्सेस x है, मैक्सिमा देखो ये क्या है भाई, ये y का वैल्यू देखो बढ़ते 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 एक ऐसा जगह है जहां y क्या हो गया, मैक्सिमम हो गया है। लेकिन जो y मैक्सिमम हुआ हुआ है ना at a certain value of x, बताओ कि कहां पर, तो बोलते हैं कि भाई अगर ऐसे हम किए ना तो बोले देखो यहां पर, यानी at x equal to something कुछ ऐसा वैल्यू है जहां पर y बिकम्स क्या, मैक्सिमम। तो जिस जगह पर मैक्सिमा या मिनिमा होता है स्लोप हो जाता है क्या, जीरो। स्लोप का आठ नाम, स्लोप मतलब d y by d x, slope मतलब टेन थीटा, m बोलो, एफ डैश ऑफ एक्स बोलो, सब कुछ। स्लोप यानी कि यहाँ पर क्या बोलेंगे, y वर्सेस एक्स है, यानी कि d y by d x, slope हो गया जीरो। तो ये जो है देखो dy बटे डी एक्स में ये क्या है, ये है मैक्सिमम, y मैक्सिमम हो गया है। ये जो नीचे आता है वो क्या आता है, value of x where y is maximum. Y maximum कहाँ होगा वो वैल्यू ये पूछा जाता है कि x का बताओ कि क्या वैल्यू पर वो होगा। हमसे अभी क्या पूछा है कि फोर्स मैक्सिमम करना है, बताओ कि चार्ज का क्या वैल्यू होगा, यानी चार्ज किधर लिखाएगा नीचे, फोर्स किधर लिखाएगा ऊपर। जहां पर यह होगा उसको इक्वल टू क्या कर देंगे, जीरो, बस खत्म। तो करते हैं कैलकुलेट। तो बोला कि फोर्स को मैक्सिमम करना है, बताओ कि चार्ज का क्या वैल्यू होगा, तो हमें ये नहीं पता, तो जो नहीं पता होता वो नीचे लिखते ही इक्वल टू जीरो करेंगे, अपने आप इसका वैल्यू निकल जाएगा। ठीक है, बहुत आसान। तो डी बटे डी क्यू, एफ क्या है, एफ है के, इसको मल्टीप्लाई करते हैं, Q Q Q Q minus क्या है, क्यू स्क्वायर डिवाइडेड बाई क्या है, आर स्क्वायर. ठीक है, रख दिए, इक्वल टू क्या हो गया, जीरो। चलिए देखते हैं, तो के तो कांस्टेंट है, चला गया बाहर, दोनों के बीच में डिस्टेंस कांस्टेंट है, चला गया बाहर, यानी कि सिर्फ और सिर्फ डिफरेंशिएशन होने जा रहा है Q Q minus Q square equal to क्या है, जीरो का। ये के बटे आर स्क्वायर यहाँ, वो उधर जीरो के चला गया, डिवाइड होके खत्म। तो बच्चों देखो वेरिएबल क्या लिए हैं, ये क्यू का वैल्यू हमको निकालना है, कैपिटल क्यू क्या है, कांस्टेंट है, कैपिटल क्यू क्या है, कांस्टेंट। तो देखो कैसे करोगे, डी बटे डी क्यू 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 माइनस डी बटे D Q Q square equal to क्या है, जीरो। हेंस देखो कैपिटल क्यू गया बाहर तो डी क्यू बटे डी क्यू कितना आ जाएगा, वन माइनस क्यू क्यू यानी एक्स एक्स सेम वेरिएबल है, तो क्यू स्क्वायर का differentiation two Q, hence hence कुछ कुछ आ रहा है, क्यू बराबर हो गया टू क्यू, तो व्हाट इज छोटा क्यू बराबर, तो कैपिटल क्यू बटे टू, तो ये हो गया। तो यानी कि एक आया है क्यू बटे टू, ये कितना आया है क्यू बटे टू, तो भाई टोटल में से क्यू बटे टू माइनस कर देंगे तो फिर से क्या आएगा, आधा ही आएगा, यानी ये भी वैल्यू क्या होगा, क्यू बटे टू ही होगा। तो मेरा आंसर कौन सा सही हो जाएगा, क्यू बटे टू, क्यू बटे टू, क्यू बटे टू, क्यू बटे टू, दिस इज द आंसर. ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। चले नेक्स्ट टाइप पर। वाह, नेक्स्ट टाइप ये है <laughs> बच्चों, आसान लग रहा है, ठीक ठाक लग रहा है, है ना, ठीक ही लगना चाहिए, मुश्किल नहीं लगना चाहिए। Coulombs law in vector form, तो बस वेक्टर में लिखना है कि कौन किसको धक्का मारा, जैसे न्यूटन्स लॉ में हम लोग पढ़े हैं, ए ने मारा बी को, बी ने मारा ए को, लिखते कैसे, जो अभी शुरू में जिक्र भी कर रहे थे। लेट मेरे पास क्यू वन क्यू टू दो चार्जेस है, दोनों के बीच में जो डिस्टेंस है सेपरेशन कितना आर, ये उसको धक्का मारेगा, प्लस प्लस सिमिलर नेचर का लिखते हैं। ठीक है, देखो तो ये कैसे लिखेंगे, this will be force on two due to one. धक्का किस पर लगा पहले वो देखो, जैसे रोड पर एक्सीडेंट जब हो जाता है तो पहले हम देखते हैं कि कौन बेचारा जो है ना चोट लगा किसको, कौन बेचारा मर गया, खराब लेकिन ना, आप समझने की कोशिश करो कौन मर गया, बाद में इन्वेस्टिगेशन होता है, भैया मारा कौन, खोजो जरा मारा कौन, यही होता है। तो चोट लगा पहले उसको देखो, मार के कौन भागा बाद में, वही है, लगा किस पर चोट, इसको धक्का लगा, कौन मारा होगा, तो कारण ऑलवेज Physics में बाद में। ठीक है, ऐसे तो force on two due to one, ऐसे। ठीक है, तो टू ने मारा वन को धक्का, धक्का किस पर लगा, वन पर लगा, मारा कौन, टू, तो कारण हमेशा Physics में बाद में। ठीक, अब हम लोग कैसे लिखते हैं, देखो एफ वन टू ये है force on one due to two, due to two, similar way में एफ टू वन वेक्टोरियली हम लोग को लिखना है। ठीक है, फोर्स ऑन ये हो जाएगा चार्ज टू ड्यू टू वन, ये तो हो गया। अगर हम लोग लिखे, देखो एफ वन टू मान लो लिखते हैं, एफ वन टू कैसे लिखे, तो ये वेक्टर है, वेक्टर में दो चीज, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन। मैग्नीट्यूड कैसे है, तो बोले K Q one Q two, K Q one Q two divided by R square, तो ये पूरा जो हो गया मैग्नीट्यूड हो गया। किसी चीज का होल स्क्वायर तो पॉजिटिव ही होगा, तो यहां से लेकर के यहां के बीच का डिस्टेंस मान लो कि पांच मीटर है, तो मैग्नीट्यूड कितना है, पांच। इस जो मैग्नीट्यूड लिखा हुआ है तो हमको पता है Physics के अंदर कि भाई चाहे आप ऐसे लिखो या आप जो है ना मैग्नीट्यूड ऐसे लिखो, फर्क नहीं पड़ता, दोनों का मीनिंग सेम है। तो ये जो आर है बच्चों, हम लोग इसको कैसे लिख सकते हैं पता, चाहे आप आर ऐसे लिखो, चाहे लिखो कि भाई वन और टू के बीच का जो दूरी है यानी कि वन टू वेक्टर लगा के मैग्नीट्यूड लिख दो, चलेगा कि मैग्नीट्यूड ही तो पाँच है। या आप ऐसे भी लिख सकते हो टू वन वेक्टर लगा दिए और मैग्नीट्यूड लिख दो, कोई फर्क नहीं पड़ता, सब है सेम। हमको जब जो जरूरत पड़ेगा ना मैग्नीट्यूड में, चाहे जो जरूरत पड़े उसको उठा के लिख देंगे। वेक्टर मैग्नीट्यूड हो गया। डायरेक्शन कौन है Physics के अंदर जो डायरेक्शन बताता है? यूनिट वेक्टर। और यूनिट वेक्टर हम लोग लिखते कैसे हैं, लिखते कैसे हैं? तो जिनको दिक्कत होगा बच्चों यूट्यूब में टाइप करिएगा यूनिट वेक्टर Physics Linx, ठीक है। उसमें बताए हैं कि चावल खरीदना है ना तो उसका क्या मतलब होता है, दाल खरीदना है ना तो उसका क्या मतलब होता है, दाल कितना भी खरीदना है सबसे पहले दुकानदार से पूछते हैं भैया एक केजी दाल का दाम बताओ, एक केजी चावल का दाम बताओ, और तब जाके हम डेढ़ केजी, सवा केजी, पौने केजी जितना खरीदना खरीदते हैं। पूरा दुनिया एक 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 से चलता है, एक कलम खरीदते हैं तब दो तीन चार, तो सब एक एक है तो भैया एक एक एक, यानी कि मान लो हम यहाँ खड़ा है, मेरे को दाल खरीदने जाना है, ठीक है, तो दाल यहाँ है, तो भैया खरीदने जाना यानी घर से मार्केट के तरफ गए तो ओ से पी के तरफ गए दाल खरीदने, पहले बताओ कि क्या, तो भाई डायरेक्शन कौन बताता है Physics में, वो बतलाता है यूनिट वेक्टर। पहले बताओ कि आप जो दाल खरीदने जा रहे हो एक केजी दाल का दाम कितना है, वो कौन बता देगा, वो यूनिट वेक्टर बताता है। कैसे लिखेंगे, इसी डायरेक्शन में, तो ओ पी के ऊपर क्या लगा देते हैं, कैप। यानी कि मैं कहना यह चाह रहा हूं कि जब भी यूनिट वेक्टर आता है ना तो क्या किया जाता है बच्चों, हिंदी कोडिंग जो बताता हूं ना वो लिखो, पता है क्या, सीधा सीधी सीधा सीधी ओ से जाना है पी के तरफ ना तो ओ पी के ऊपर कैप लगा दो, सीधा सीधी जिधर ओ से पी तो भैया ओ से पी, अगर उधर से इधर आ रहे हैं तो पी ओ कैप, ठीक ठीक, सीधा सीधी। ये जो force एफ वन टू हम लिख रहे हैं, हमको इसका डायरेक्शन लिखना है, क्या लिखें, तो ये किधर लग रहा है, इस डायरेक्शन में लग रहा है ना, तो यानी ये डायरेक्शन कैसे है, टू से वन के तरफ। अच्छा, और वो जो force किधर है, वन से टू के तरफ। देखो वन से टू, टू से वन, घर से मार्केट, मार्केट से घर, यानी कि सीधा सीधी मतलब क्या होता है भैया, घर से मार्केट, तो भैया घर से मार्केट के ऊपर कैप लगा दो, ठीक। ये किधर है, यह टू से वन के तरफ है, यानी आप एक यूनिट वेक्टर इधर लगा दो, कहने का मतलब है ऐसे लगा दो यूनिट वेक्टर। ये क्या हो जाएगा, सीधा सीधी, देखिए टू से वन तो टू वन, यही होता है सीधा सीधी लिखने का तरीका। ये डायरेक्ट बता रहा है कि टू से वन की तरफ जा रहे हैं। बच्चों force जो है ना वो क्या है, कौन मरा और कारण बाद में देखो कि मारा कौन, ऐसा है, ठीक है। यूनिट वेक्टर जब लिखना हो ना तो वो सीधा सीधी लिखते हैं, क्या खरीदने जा रहे हो बस, ठीक। तो ये टू वन क्या बता रहा है, it is a unit vector which is directed from two to one, straight forward है भाई, ठीक। तो ये इस डायरेक्शन में क्या हो जाएगा, तो ये वन से टू के तरफ है यूनिट वेक्टर, तो वन टू, सीधा सीधी हिंदी कोडिंग याद रखोगे, Physics जबरदस्त तरीके से समझ में आएगा। अब देखो ये किधर लग रहा है, इधर, कौन है डायरेक्शन ये, तो हम लोग लिख देंगे आर टू वन के ऊपर कैप। यही तो समझंती विद्या है जो कि हमको रटना नहीं पड़ता है। हो गया। अब हम लोग लिख सकते हैं यूनिट वेक्टर कैसे लिखाता है, देखो K Q one Q two divided by R square. Unit vector क्या होता है, vector divided by magnitude. Vector कैसे लिखेंगे भाई, तो जो यूनिट वेक्टर है वेक्टर डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा, मैग्नीट्यूड। देखो लिख दिया इसे। ये भी क्या है, मैग्नीट्यूड, ये भी क्या है, मैग्नीट्यूड। तो बोले मैग्नीट्यूड को हम किसी भी तरीका से लिख सकते हैं। तो हमारे पास आया है टू वन, तो आर टू वन ही लिख देते हैं नीचे, तो ये हो जाएगा K Q one Q two divided by क्या लिख देंगे पता है, आर टू वन जो वेक्टर उसका मैग्नीट्यूड का क्या है ये होल स्क्वायर। नीचे एक और है आर टू वन मैग्नीट्यूड, इस साइड क्या हो गया आर टू वन वेक्टर, यानी कि देखो कैसे हम लोग इसको लिख सकते हैं। फाइनल जो लिखेंगे बच्चों ये लिखेंगे K Q one Q two divided by total जो है ये मैग्नीट्यूड, तो आर टू वन जो वेक्टर उसका होल क्यूब हो जाएगा, दो एक तीन, और इधर हो गया क्या आर टू वन का वेक्टर का ये ऐसा, this is F one two, ठीक है, चलेगा। अच्छा एक और चीज देखो, सिंस हम लोग जानते हैं कि कभी भी अगर ए बी लिखा हुआ उसके ऊपर वेक्टर लिखा हुआ हो, इसका मतलब क्या होता है, ए से गए हैं बी तक, दो रुपया से पाँच रुपया कमा लिए, तो भैया कमाया आपने कितना, तो पाँच में से दो माइनस करो यानी तीन रुपया, दिस इज डिस्प्लेसमेंट वेक्टर। तो ए बी के ऊपर वेक्टर लगा हुआ है, इसका मतलब क्या होता है, फाइनल माइनस इनिशियल, ठीक है। यहां देखना जरा, आर टू वन जो है वेक्टर लिखा हुआ है, तो इसको कैसे लिखोगे, वेक्टर है, सिमिलर वे में देखो वेक्टर है यानी टू वन, तो यानी फाइनल फाइनल माइनस क्या हो जाता है, इनिशियल। वेक्टर को कैसे लिखते हैं, तो जहां पर ये लिखा उसके जगह पर आर वन माइनस क्या लिख देंगे, आर टू। वेक्टर यहां भी है, वेक्टर यहां भी है, तो उसके जगह पर ये लिख सकते हैं। तो फाइनल जो मेरा जो कहते हैं ना फॉर्मेट जो लिखाने का वेक्टर फॉर्म में, वो एफ वन टू जो हो जाएगा, हो जाएगा K Q one Q two divided by, देखो magnitude R one two vector, तो वन क्या है बच्चों, हाँ सॉरी आर टू वन है ना, आर टू वन वेक्टर जो लिखा उसको लिखेंगे कैसे, R one minus R two का क्या हो जाएगा होल क्यूब। इधर क्या है, इधर सो सिर्फ वेक्टर है यानी R one minus R two. तो ये हो गया मेरा पता है क्या फाइनल लिखने का तरीका। तो फाइनली जो मेरे पास कंक्लूड होकर के आया है उसमें हम क्या कह सकते हैं कि भाई वन टू तो वन टू वन टू, ओ हो हो जो यहाँ लिखा हुआ है वही सब्ट्रैक्ट कर दो वन टू वन टू, यानी कि ठीक ठाक है। तो क्या सिमिलर पैटर्न पर वन टू जो हमने लिखा, क्या सेम सब लाइंस उठा करके बच्चों टू वन के लिए लिख सकते हैं क्या? इस साइड वाला फोर्स को वेक्टोरियली आप कैसे लिखोगे, कैसे लिखेंगे, तो बोल देंगे सिमिलरली तुम जो आए जिंदगी में बात बन गई। हाँ ठीक है, लिखते हैं। देखो अब राइमिंग हो गया ना, वन टू तो वन माइनस टू, वाह, तो टू वन का मतलब क्या हो जाएगा, two minus one, two minus one का होल क्यूब, इधर में टू माइनस वन, बड़ा बढ़िया है। एफ Anil Kumar, यहाँ पर है Anil Kumar तो अनिल माइनस कुमार, कुमार अनिल तो कुमार माइनस अनिल, यानी कि सीधा सीधी जो है लिखा जाएगा फाइनल अगर रिजल्ट का अगर हमको लिखना हो तो, ठीक है, ये हो गया। तो ये वेक्टोरियली है। अब इसका एक सिग्निफिकेंस है, देखो इस पर बेस्ड एक छोटा सा सवाल आता है कि ये चार्ज जो है आर वन क्या बतलाता है कि एक पहला चार्ज कहाँ लोकेटेड है, उसका पोजीशन, आर टू वेक्टर कहाँ लोकेटेड, उसको वेक्टोरियली लिखो। छोटा सा सवाल आ जाएगा, क्यू वन चार्ज है one comma two comma three पर, एक चार्ज है फाइव कॉमा सिक्स कॉमा सेवन पर, तो बताओ कि force on one due to two क्या लग रहा है। तो आप वेक्टोरियल लिखो, है ना, पोजीशन वेक्टर ऐसे लिख करके सब्ट्रैक्ट करके आप ऐसे निकाल लो। एक छोटा सा सवाल मैं DPP के अंदर डालूंगा बच्चों, ठीक है, जो थोड़ा सा कम आता है एग्जामिनेशन, लेकिन आपके ट्रायल के लिए रहना चाहिए प्रैक्टिस। तो देखो इसका इंपॉर्टेंस क्या है Coulombs law vector form का, कि ये ओबे करता है Newton's third law of motion. Newton's third law of motion कैसे, यहां देखो के क्यू वन क्यू टू बटे ये मैग्नीट्यूड का होल क्यूब है, के क्यू वन बटे इतना का मैग्नीट्यूड का होल क्यूब, ये तो, तो पूरा पता है एक वैल्यू आ गया, सेम वैल्यू आ गया। यहाँ पर है R one minus R two, ठीक है, अगर माइनस यहाँ कॉमन ले ले तो ये क्या हो जाएगा R two minus R one, और R two minus R one किसके बराबर है, एफ टू वन के बराबर। यानी कि हम यहाँ से कह सकते हैं कि भाई जो एफ वन टू है ना, वो माइनस अगर यहाँ से कॉमन ले ले तो वो जो आएगा वो क्या आने वाला है, एफ टू वन आने वाला है। यहाँ पर अगर हम लोग लिख सके कि एफ वन टू जो होगा वो क्या हो जाएगा, माइनस अगर यहाँ से बच्चों कॉमन ले लें तो ये आ जाएगा, और वो मेरे लिए क्या है एफ टू वन। क्या ये Newton's third law of motion नहीं है क्या, कि दोनों का जो मैग्नीट्यूड देखोगे तो सेम है, बस डायरेक्शन उल्टा है, वो उसको दो न्यूटन से उधर धक्का मारता है तो ये इसको इधर दो न्यूटन से धक्का मारता है, equal and opposite action reaction pairs, ठीक है। तो इसका इंपॉर्टेंस हो गया Newton's third law of motion. और दूसरा क्या है, सेंट्रल फोर्स होता है। क्या है सेंट्रल फोर्स का मतलब कि मान लो कोई चार्ज अगर ऐसे है, कोई चार्ज अगर ऐसे है, वो जो फोर्सेस लगता है it acts along the line joining the centres of the two charges. बिल्कुल ग्रेविटेशन जैसा है, ग्रेविटेशन भी कैसा है, सेंट्रल फोर्सेस। कोई दो मास अगर हो स्फीयर दे दिया है तो फोर्स जो लगता है gravitational force along the centres लगता है। तो ये भी जो इलेक्ट्रिक वाला भी बच्चों अलोंग द सेंटर्स लगेगा, चाहे F one two F two one जैसे लिखना है, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं, principle of superposition of electric forces. <clears throat> ये क्या है, तो जैसा प्रिंसिपल यहाँ पर पढ़ रहे हैं, ग्रेविटेशन में हम पढ़े, इलेक्ट्रोस्टैटिक में पढ़ रहे हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड में पढ़ेंगे, पोटेंशियल में पढ़ेंगे, आगे मैग्नेट के अंदर पढ़ेंगे, तो हर जगह आएगा। ये बोलता है कि let n number of charges space में रखा हुआ है, तो किसी एक पर जो है ना कितना फोर्स लगेगा, तो जो फोर्सेस किसी एक पर लगेगा बच्चों वो किसके कारण लगेगा, तो बोले जो भी n number of remaining charges present है सब फोर्स उस पर लगाएगा। मान लो सब पॉजिटिव चार्जेस ही रखा हुआ है, ठीक है। जैसे देखते हैं कि लेट यहां पर है Q2 चार्ज, यहां पर है Q3 charge, dot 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 dot, let यहां पर क्या है Qn, nth charge रखा हुआ, यहां पर है Q1, क्या है यहाँ पर Q1। तो बोलते हैं कि when n number of charges जो है स्पेस में रखा हुआ है तो टोटल फोर्स किसी एक चार्ज पर निकालना हो तो कैसे निकालेंगे? तो बोले देखो सब मान लीजिए कि प्लस प्लस है, तो ये प्लस भी इसको प्लस धक्का देगा किधर, इधर, यानी कि ये इसको धक्का मारेगा इधर। कैसे लिखेंगे? तो बोले फोर्स लगा किस पर है भैया, वन पर लगा, लगाया कौन, मारा कौन धक्का, टू, तो ऐसे लिख देंगे एफ वन टू, ठीक है। थ्री भी इसको मारेगा धक्का, ऐसे कैसे लिखोगे, धक्का लगा वन पर, मारा कौन, थ्री, ठीक है। फिर उसी तरह से dot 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 करते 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 एन वाला कैसे लिखेंगे, फोर्स लगा वन पर, मारा धक्का कौन, एन, तो ये हो गया। So what is the total force acting on one, तो बोले vector sum of all the forces ले लेंगे which are exerted by the remaining charges in the space. इसी को बोलते हैं principle of superposition of electric forces है, बहुत सारा फोर्स सब जुड़ गया वेक्टोरियली, ठीक। ये दोनों के बीच की जो दूरी है इसको लेट आर वन टू लिख लो, मैग्नीट्यूड लिख लेते हैं, है ना। ये दोनों के बीच R one three, sorry R one three, उसी तरह से R one N, R one N, R one मतलब आर वन टू लिखो या आर टू वन लिखो, फर्क नहीं पड़ता है मैग्नीट्यूड में, जो जरूरत पड़ेगा वो लिख लेंगे। So what is the total force acting on one, सिर्फ ऐसे लिखा हुआ मतलब टोटल फोर्स ऑन वन, तो होगा क्या, फोर्स जो वन पर है ना वो टू भी धक्का मारेगा इसको, थ्री भी धक्का मारेगा, plus dot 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 last में वन पर कौन है, एंथ चार्ज, वो भी धक्का मारेगा, ठीक। यही देखोगे। It states that when a number of charges are interacting, then the total force on a given charge, given charge पर is the vector sum of the forces exerted on it due to all the other charges. हो गया। तो यहाँ पर बच्चों फॉर्मूला लिखना होगा तो हम जानते हैं कि सब कैसे लिख सकते हैं, सारे का वेक्टोरियली जो है लिख देंगे, ठीक है। बस आप इतना ही इसको लिख लो। सब फॉर्मूलाज कैसे लिखेंगे या लिख करके दिखाई देता हूँ। चलो कैसे लिखिए, देखो वन और टू के बीच है तो के Q one Q two vectorially वाला, के क्यू वन क्यू टू, तो यहां पर सिखाए थे वन टू है तो कैसे लिखते हैं, वन माइनस टू कर दो होल क्यूब, इधर भी क्या हो जाएगा वन माइनस टू, है ना, जरूरत नहीं है लेकिन ठीक है, है तो हम लोग लिख करके चेक कर लेते हैं। अब ट्रिक वाइज उसको दिमाग में रख सकते हैं, वन थ्री तो one minus three, one minus three, तो के क्यू वन क्यू थ्री क्या कर देंगे वन माइनस थ्री का होल क्यूब, तो इधर आ जाएगा वन माइनस थ्री का क्या है वेक्टर समेशन, ठीक, plus dot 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 last में कौन है वन और एन, तो के क्यू वन क्यू एन बटे R one minus R N, तो इधर हो जाएगा आर वन माइनस क्या है आर एन का वेक्टर, इसका होल क्यूब, ठीक है। This is the total force acting on कौन फर्स्ट चार्ज।
तो इस तरह से लिखने का आए तो हम लोग लिख सकते हैं। सवाल देखते हैं जरा कि इस पर बेस्ड बहुत सारा होता है। वेक्टर्स और इलेक्ट्रोस्टैटिक को मिक्स करते हैं, कैसे देखो सवाल बनता है। ट्रायंगल के कॉर्नर्स पर चार्जेस रखा हुआ बच्चों, Q Q minus Q, equilateral triangle है ए ए ए साइड का सेम लेंथ। बोलता find net force acting on charge Q placed at A. इस पर जो है ना नेट फोर्स क्या लगेगा, तो अभी हमने पढ़ा when a number of charges interact करता है तो वेक्टोरियल एडिशन करते हैं, पढ़ें तो वेक्टर्स एंड इलेक्ट्रोस्टैटिक्स आ गया और वेक्टर्स में जो जो पढ़े देखो सब काम आएगा। तो करते हैं, बोले भाई देखो स्पेस के अंदर क्या है, इस पर हम पर पूछा क्या फोर्स लगेगा, तो देखो एक ये है तो ये भी इसको धक्का लगाएगा, ये भी इसको देखेंगे धक्का लगाएगा, ये खींचेगा, वो डिपेंड करता है चार्ज के नेचर पे। ये क्या करेगा, यह प्लस यह प्लस, तो ये वाला जो है प्लस प्लस मारेगा धक्का, तो ये मारा धक्का इधर, तो उसको लिखेंगे कैसे, धक्का लगा किस पर, ए पर, लगाया कौन भाई, बी, कारण बाद में, तो ये एफ ए बी हो गया, ठीक है। ये क्या करेगा इसको, यह है माइनस, यह प्लस, ये माइनस उसको क्या करेगा, खींच लेगा अपने तरफ अलोंग द लाइन ज्वाइनिंग, तो ये इसको खींचा। कितना कैसे लिखेंगे, ए पर चोट लगा है, खींचा कौन, सी, तो ऐसे, ठीक। इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो हमको पता है देखो सब साठ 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 होगा, तो ये जो दोनों फोर्सेस आया है ए पर, एक इधर एक इधर, वेक्टर याद करिए, एक इधर एक इधर, रिजल्टेंट किधर, बीच में कहीं, एक आंधी इधर चले एक आंधी इधर चले, मैं फेंका जाऊंगा कहीं रिजल्टेंट बीच में। कितना फेंकाएंगे, मैग्नीट्यूड निकालना है, देखते हैं। ये दोनों के बीच में एंगल कितना होगा, तो एक स्ट्रेट लाइन है, ये 60 है तो ये हो जाएगा 120 डिग्री, कितना हो जाएगा 120 डिग्री। तो रिजल्टेंट इन दोनों के कहीं बीच में ही जाएगा। पहले देखते हैं बच्चों कि F A B, F A B जो है ना उसका वैल्यू क्या होगा, चेक करते हैं जरा एफ ए बी का मैग्नीट्यूड। ए और बी, तो पता है कि फोर्स का हम जब भी कोई मैग्नीट्यूड लिखते हैं तो चार्जेस का साइन तो लिखते ही नहीं है, है ना, सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात करते हैं। तो क्यू क्यू, तो ये हो जाएगा K Q one Q two divided by दोनों के बीच की दूरी ए स्क्वायर, ठीक ठाक है, यानी कि K Q square divided by A square. अच्छा, अगर एफ ए सी लिखे तो ये हो जाएगा के, देखो क्यू क्यू साइन नहीं लिखना है फोर्स के फॉर्मूला में, तो क्यू क्यू तो क्यू स्क्वायर डिवाइडेड बाई दोनों के बीच की दूरी ए स्क्वायर, यानी दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है। तो सेम जब है तो लेट इसको बोलते हैं एफ नॉट, इसको भी बोलते हैं एफ नॉट, सेम जब है तो। और हम जानते हैं Physics के अंदर बच्चों कि अगर ये भी एफ नॉट हो, ये भी एफ नॉट हो, दोनों के बीच का एंगल हो लेट इट बी थीटा, तो भैया रिजल्टेंट किधर जाता है, बीच में, रिजल्टेंट बीच में। और वो हम कैलकुलेट कैसे करते हैं, तो मैं आप लोग को जरा कैलकुलेट करके दिखाता हूँ। सेम फोर्स है तो क्या, सेम फोर्स है तो क्या, तो this is F naught, this is F naught, ये है थीटा, रिजल्टेंट गया है कहीं बीच में जाएगा। कैसे निकालते हैं, तो ये फॉर्मूला मेरे लिए हो जाता है A square plus B square plus two A B cos theta. Let F F है ताकि एक रिजल्ट डेराइव हो जाए। तो A square plus B square, तो A square plus B square plus two A B cos of दोनों के बीच का एंगल कितना है, लेट इट बी थीटा। होगा क्या, अगर वेक्टर्स याद रहता ना तो ये समय अभी देखो बच जाता, धड़ाक से वो शॉर्ट ट्रिक याद हो जाता है। F square plus F square two F square, ये वाला कितना है two F square cos of theta. यहाँ देखो two F square two F square common ले लें तो बचेगा क्या यहाँ पर, यहाँ है वन, ये है कॉस थीटा, तो वन प्लस कॉस थीटा, ठीक है। Two F square one plus cos theta, पूरा ट्रिग्नोमेट्री में फॉर्मूला याद करा चुके हैं बच्चों, पूरा याद करा चुका हूँ, पढ़ाया नहीं मैंने, याद करा दिया क्योंकि पता है याद नहीं होता है <laughs> इसीलिए आप यूट्यूब में टाइप करिएगा ट्रिग्नोमेट्री Physics Linx लिख करके तीन लेक्चर के अंदर सारा फॉर्मूलाज याद। वन प्लस कॉस थीटा क्या होता है, टू कॉस स्क्वायर थीटा बटे टू, तो ये आ जाएगा मेरे लिए टू टू जा फोर, देखो एक टू बाहर गया, एफ स्क्वायर का एक एफ बाहर गया, कॉस स्क्वायर थीटा का एक एस बाहर जाएगा, तो कॉस थीटा बटे कितना आ जाएगा two. This is the resultant force आता है, यानी कि एफ एफ तो ये हो जाएगा टू एफ कॉस थीटा बटे two, Anil Anil two Anil cos theta बटे टू। आप लोग अपना नाम रख करके फॉर्मूला बना लो, ठीक है। और जब दोनों का मैग्नीट्यूड बच्चों सेम होता है, सेम होता है मतलब थीटा ऐसे है, ठीक है, सेम मैग्नीट्यूड का, तो जो रिजल्टेंट जाएगा वो एग्जैक्ट बीच से जाता है, कितना थीटा बटे टू, थीटा बटे टू, यानी 120 डिग्री होगा ना तो 60 60 डिग्री पर जाएगा। तो ये देखो क्या है, इधर भी एफ नॉट, इधर भी एफ नॉट, 120 डिग्री है, यानी कि एग्जैक्ट बीच में जो है ये जाएगा। कितना डिग्री बनाते हुए 60 डिग्री, किसी से भी, इधर से भी 60, इधर से भी 60, this is the resultant force. और वो हो कितना जाएगा two F naught cos theta बटे टू। तो हम लोग डायरेक्ट लिखे two F naught cos theta बटे टू, थीटा टोटल 120 डिग्री है बटे टू, तो ये देखो क्या आ रहा है टू एफ नॉट कॉस, ये हो जाएगा 60 डिग्री, और कॉस 60 कितना होता है वन बाई टू, यानी कि टू एफ नॉट और कॉस 60 है वन बटे टू, तो देखो टू टू चला गया, आंसर किसके बराबर आ गया एफ नॉट के बराबर। अब ये एक अपने आप में गजब रिजल्ट हो जाता है, बट बहुत बार जरूरत पड़ेगा। कोई भी दो फोर्स अगर 120 डिग्री पर लग रहा हो तो उसका जो रिजल्टेंट आता है ना वही आंसर आ जाता है, यानी एफ नॉट एफ नॉट तो उसका रिजल्टेंट भी क्या आ जाएगा एफ नॉट ही आ जाएगा। बड़ा बढ़िया। अनिल अनिल तो उसका रिजल्टेंट भी अनिल ही है, बड़ा बढ़िया है। तो आज के बाद कैलकुलेट नहीं करेंगे <laughs> है ना, नहीं करूंगा कैलकुलेट। अनिल अनिल <laughs> कब, लेकिन पॉइंट वाला बात है, 120 डिग्री रहे तो <laughs> हाँ, तो एफ नॉट आंसर आ गया, यानी जो इस पर रिजल्टेंट फोर्स लगने वाला है कितना आ जाएगा के क्यू स्क्वायर डिवाइडेड बाय क्या हो जाएगा ए स्क्वायर ही हो जाएगा।
तो K Q square by A square कहाँ दिख रहा है भाई, कहाँ दिख रहा है? हाँ, K Q square by A square. अच्छा यहाँ प्रिंटिंग मिस्टेक होगा ऑप्शन में, ये ए स्क्वायर होना चाहिए बच्चों, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, C, K Q square by A square. तो कहने को जरूर एक सवाल है, लेकिन वेक्टर्स का जो यूज है तो आज के बाद याद रखिएगा। देखते हैं फिर से, तीन चार्जेस रखा हुआ है, इक्विलेटरल ट्रायंगल है, centroid of the triangle, equilateral triangle का, वहां पर एक चार्ज रखा हुआ माइनस क्यू, हमसे पूछा find the force experienced by charge minus Q, क्या होगा। तो क्या करें, सब रिमेनिंग चार्जेस देखो वो किधर किधर फोर्स लगा रहा है वो देखते हैं। सेंट्रॉइड ऑफ ट्रायंगल पर है बच्चों, होगा क्या, होगा क्या? तो बोले देखो इस पर जो फोर्स है, एक तो ये भी धक्का लगाएगा, एक तो ये भी धक्का लगाएगा और एक ये भी धक्का लगाएगा, यानी कि ये चार्जेस और ये चार्जेस के बीच में हमको डिस्टेंस चाहिए कि कितना होगा, हमें नहीं पता है, कोई बात नहीं। ये करेगा क्या मेरे को वो देखना है, यह प्लस यह माइनस, मेरे को करेगा क्या, वो पकड़ के खींच लेगा, यानी जो पहला जो चार्ज है वो फोर्स लगाएगा किधर, इस साइड, ठीक है। मान लो ये ए बी सी और ये है जी, तो यहां पे ये जो फोर्स है कितना हो जाएगा, जी पर लगा है, कौन लगाया, ए लगाया है, ठीक है। इसको कैसे लिखोगे, ये वाला भी प्लस देखो इसको खींच लेगा और ये वाला भी प्लस उसको उधर खींच लेगा, तो ये लिखेंगे जी पर फोर्स लगा है बी लगाया, जी पर फोर्स लगा है सी लगाया, तो एक इधर एक इधर एक इधर। बच्चों होता क्या है, इक्विलेटरल ट्रायंगल है, कोई भी वर्टेक्स से लेकर के सेंट्रॉइड तक जो भी डिस्टेंस होगा, देखो वर्टेक्स से सेंट्रॉइड तक, वर्टेक्स से सेंट्रॉइड तक डिस्टेंस हम बोले सेम, क्या होने जा रहा है सेम। मान लो डी, तो ये वाला भी डी, ये वाला भी डी, ठीक। और बहुत बार जैसे हम लोग पढ़ चुके हैं तो इक्विलेटरल ट्रायंगल जब होता है ए ए ए अगर है, सेंट्रॉइड क्या है, जहां पर सारा मीडियंस जो है ना जाकर के इंटरेक्ट मतलब इंटरसेक्ट करता है, ठीक, उसको हम लोग बोलते हैं सेंट्रॉइड। तो जान लीजिए सेंट्रॉइड जो है इक्विलेटरल ट्रायंगल का ये साइड को डिवाइड करता है कितना रेशियो में, two is to one ratio में। मैथमेटिक्स के लिए अगर एक चीज़ बता दूं, पता है इक्विलेटरल ट्रायंगल के लिए जो मैथ्स के स्टूडेंट होगा उनके लिए होगी, है ना, हाँ तो आप ऐसे बोल दो मेरी वाइफ होगी, मेरी वो होगी, मेरी शादी होगी, मेरी जो होगी, ठीक है, आप लगा लो सब कुछ, ठीक। तो होगी जो है ना बहुत खतरनाक ट्रिक है बच्चों मैथमेटिक्स का। अगर इलेवन मैं देखो मैथ्स के स्टूडेंट होगा तो समझ में आ रहा होगा। देखो यह सेंट्रॉइड ऑफ ट्रायंगल, यह इन सेंटर, यह सरकम सेंटर, यह ऑर्थो सेंटर। कोई मीडियंस का है, कोई एंगल बाइसेक्टर्स का है, कोई है ना परपेंडिकुलर बाइसेक्टर्स का है, कोई अल्टीट्यूड का है, तो ये सब सब इसके अंदर है। होगी से सारा चीज याद रखो। तो सारे जो पॉइंट है, सरकम सेंटर हो, ऑर्थो सेंटर हो, सेंट्रॉइड हो, इन सेंटर हो, एक इक्विलेटरल ट्रायंगल के लिए ना सारा पॉइंट जो है ना यही पॉइंट होता है, सारा पॉइंट यही। यानी कि अगर ये लाइन बोलोगे ना क्या है, तो ये ये मतलब समझो हाइट है, यानी ये परपेंडिकुलर है, यही लाइन क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ही हो जाएगा। यही लाइन जो है ना क्या करेगा, एंगल को भी बाइसेक्ट करता है, यानी दोनों बराबर एंगल। तो जब भी सेंट्रॉइड ऐसे हो, लाइन ऐसे को खींचे, तो समझ लो कि सब कुछ सेम है।
हाइट भी यानी परपेंडिकुलर, बाइसेक्ट भी, अगर टोटल लेंथ अगर ये ए है ना तो ये ए बटे टू, ए बटे टू, बड़ी काम करेगा। ऐसा नहीं समझना बच्चों कि मैं मैथ बोल रहा हूँ, फिजिक्स के अंदर काम करेगा। हमें करना क्या होता है ना, ये डिस्टेंस निकालना था, देख रहे हो ए बी सी, ये डिस्टेंस निकालना था वर्टेक्स से लेकर के सेंट्रॉइड तक का डिस्टेंस यानी ए जी। तो सबसे पहले क्या करते हैं, यहां से लेकर के यहां तक देखो, बोले बाइसेक्टर भी है तो टोटल है ए, तो ए बटे टू, तो यहां से यहाँ ये ए, ये ये ए बटे टू, तो भैया ये लेंथ कितना होगा, इसको मान लेते हैं एम, तो ए से लेकर के एम तक कितना डिस्टेंस होगा, तो देखो ये हाइपोटेनियस ये सारा निकाल करके बता देता हूँ। एम जो हो जाएगा root under A square minus कितना है ए स्क्वायर बटे फोर, ए बटे नहीं H square equal to P square plus B square बच्चों, तो ये बराबर हो जाएगा हाइपोटेनियस माइनस ये, चलेगा है ना, राइट एंगल ट्रायंगल हो गया मेरे लिए। कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा थ्री ए स्क्वायर बटे फोर, ये हो जाता है रूट थ्री ए बटे टू। और ऐसे भी फॉर्मूला हो जाता है, पता है ए एम क्या हाइट ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल होता है, रूट थ्री बटे टू इंटू साइड, ठीक। तो पूरा लेंथ मेरा निकल गया, उसमें से हमको चाहिए ये, तो centroid two is to one ratio में बांटता है, यानी कि ऐसे ए, ये क्या है भाई एम, ये है जी, टू इज टू वन में, और टोटल लेंथ हमें पता चल चुका है, यह है रूट थ्री बटे two into side. How to find ये वाला साइड, तो टू इज टू वन है, रेशियो है, वही चॉकलेट डिस्ट्रीब्यूशन कॉन्सेप्ट जो हम लोग पढ़ते आ रहे हैं बचपन से इलेवेंथ में पूरा। ए जी कैसे निकालेंगे, तो ए जी हो जाएगा टू इज टू वन है, यानी टोटल डिस्टेंस को तीन भाग में बांटना है, तो ये कितना है टू पार्ट्स है out of the total parts, क्या टोटल लेंथ का, टोटल लेंथ मेरा कितना है रूट थ्री बटे two into side, root three बटे टू इंटू साइड। ये कैलकुलेट होने के बाद कितना आएगा, देखो टू टू गया, रूट थ्री ए अब बटे दो एक तीन काटेंगे तो आंसर आ गया ए बटे रूट थ्री, ए बटे रूट थ्री। अच्छा इसको अगर बोले तो जी एम जो होगा, ये कभी जरूरत पड़ा ये वाला साइड तो, तो वन है, वन पार्ट, तो वन बटे टोटल पार्ट्स टू प्लस वन किसका, टोटल साइड का, तो टोटल साइड है कितना रूट थ्री बटे टू इंटू ए, यानी ये कितना आएगा देखो नीचे तीन, ये टू, तो ये कितना आ रहा है बच्चों रूट थ्री ए बटे टू और ये है थ्री, दो एक तीन, तो इसको जब काटेंगे तो ये हो जाएगा थ्री, यानी कि ये आ रहा है ए बटे टू रूट थ्री, तो जी जो एम है वो आ रहा है ए बटे टू रूट थ्री। तो आज के बाद पूरा इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के अंदर ये वाला फॉर्मूला याद कर लीजिएगा, जो आंसर आया है कि जो सेंट्रॉइड है देखो एक का आंसर आया ए बटे रूट थ्री, एक का है ए बटे टू रूट थ्री, ठीक है। ये कितना आया है, यह है ए बटे रूट थ्री और ये वाला जो है यह है ए बटे टू रूट थ्री, यहां से लेकर के यहां तक ट्रिक बता देता हूं।
जब भी ये बोले देखो two is to one ratio में है तो दोनों का आंसर देखो सेम है, ए बटे रूट थ्री, ए बटे रूट थ्री। तो जब भी बोलूंगा ना ये वाला साइड बच्चों एक जगह नहीं यार, शुरू से आ रहा है हमारे पास, ग्रेविटेशन में आया, इलेक्ट्रोस्टैट में है भाई, भरा पड़ा है, आगे आगे बहुत बार आने वाला है। तो यहाँ जो दस मिनट लगा रहे हैं समय, आपका कितना सेकंड बचने वाला आगे चलकर, ट्रिक देखिए इधर टू इज टू वन है ना, तो बोलो ये टू ये वन, तो देखो ये टू जो है ना उठ करके बच्चों यहाँ आ गया है और ये वाला वन उठ करके समझो कि यहाँ चला गया, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो खटाखटा। यानी जब मैं बोलूंगा टोटल ऊपर डिस्टेंस नीचे डिस्टेंस क्या, तो आप बोलना ए बटे रूट थ्री, ए बटे रूट थ्री, ए बटे रूट थ्री, ए बटे root three, two is to one, तो टू नीचे लगा देंगे, तो ये टू यहाँ लग गया तो ए बटे टू रूट थ्री, अब वन यहाँ लग गया तो कोई फर्क नहीं पड़ा, यानी ए बटे रूट थ्री। अब जिंदगी भर के लिए याद हो जाएगा, मैं आगे कभी ट्वेल्थ में नहीं कैलकुलेट करूंगा, ये लेक्चर रेफर कर दूंगा हमेशा। <laughs> तो अब मैं बोलता हूँ ये कितना है, तो बोले टू इज टू वन, ये टू है तो टू तो नीचे जाता है तो वन ऊपर, यानी ये जो डी आ रहा है कितना आ जाएगा, ए बटे रूट थ्री। देखिए कैसे निकला धड़ाक धड़ाक। तो बोलते हैं क्या, देखो सारे फोर्सेस का जो मैग्नीट्यूड देखोगे ना बच्चों, ये है क्यू क्यू के बीच, ये क्यू क्यू के बीच, ये भी क्यू क्यू के बीच, तो मैग्नीट्यूड क्या है, सेम, सबका मैग्नीट्यूड क्या है भाई, सेम। तो हम लोग बोलते हैं देखो जरा एफ ए जी, ए जी के बीच, या जी ए हम लोग लिख रहे हैं ना, जो कोडिंग लिख रहे हैं वही कोडिंग देखते हैं जरा क्या है। एफ जी ए जो होगा वही एफ जी बी और वही एफ जी सी होगा, सबका मैग्नीट्यूड आने वाला है सेम। कितना देखो सेम चार्जेस है ना, तो K Q one Q two divided by D का स्क्वायर, डी फिक्स ए बटे रूट थ्री। तो सब जब सेम आने वाला है तो अब हम लोग देखते हैं, लेट इसका सबका नामकरण कर देते हैं एफ नॉट। क्या नामकरण कर देते हैं, एफ नॉट। अब देखिए जरा ये कितना है भाई, एफ नॉट, ये कितना है, एफ नॉट। टोटल है इक्विलेटरल ट्रायंगल, ये पूरा मिलाकर के है साठ डिग्री, तो ये कितना हो जाएगा एग्जैक्ट मिड में बच्चों, थर्टी डिग्री पर जाता है इसे, है ना, एंगल बाइसेक्टर भी होता है, सिखा चुके हैं, जो मीडियन ऐसे जो लाइन है ना एंगल बाइसेक्टर भी है, तो साठ का ठीक तीस तीस, ठीक, ये तीस, ये वाला भी कितना हो जाएगा, ये वाला छोटा वाला तीस। तो देखो एक राइट एंगल ट्रायंगल के अंदर तीस तीस साठ, तो एक सौ अस्सी में से साठ माइनस करोगे ये कितना आ जाएगा, एक सौ बीस डिग्री। और अभी हमने पढ़ा है कि अगर कोई एफ नॉट और ये वाला एफ नॉट अगर एक सौ बीस डिग्री हुआ ना तो एग्जैक्ट रिजल्टेंट कहाँ जाता है, बीच में साठ डिग्री, और उसका आंसर कितना आता है, सेम आंसर आता है एफ नॉट। यानी ये जो रिजल्टेंट ये दोनों का जो है वो किसके बराबर हो जाएगा, एफ नॉट के ही बराबर हो जाएगा। यानी देखो कैसे, एफ नॉट एफ नॉट दोनों का रिजल्टेंट एफ नॉट ही होगा, वो किधर होगा, एग्जैक्ट बीच में। तो यानी क्या ये दोनों का रिजल्टेंट एफ नॉट, ठीक है, और ऊपर भी कितना लग रहा है, ऊपर भी कितना है एफ नॉट, सारा का मैग्नीट्यूड सेम है, यानी कि इस चार्ज पर नेट फोर्स क्या हो जाएगा भाई, एफ नॉट एफ नॉट, ये दोनों का रिजल्टेंट एफ नॉट नीचे, ठीक है, यानी नीचे ही जाता गिरता, लेकिन भैया ऊपर भी लग रहा है एफ नॉट, तो भाई दो न्यूटन ऊपर दो न्यूटन नीचे, नेट किधर जाएगा चार्ज, कहीं नहीं जाएगा, यानी net force will be zero, net force will be बच्चों जीरो।
देखो इसको चाहता मैं ना तो बस बोल देता कि देखो जो है ना ये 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 सब बराबर है, है ना, तो हो गया। लेकिन फिर वही बात है, फिर आपको समझ में कैसे आता और आगे जब आता तो कैसे आप टिक करते हो सब चीज़ क्या है, तो बड़ी हेल्प करेगा। So net force will be क्या हो जाएगा आंसर बच्चों, जीरो। तो पता है क्या, सिमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ चार्जेस जब हो क्यू क्यू क्यू, और अगर सेंट्रॉइड पर रखा हुआ हो, है ना, चाहे प्लस क्यू चार्ज होता चाहे माइनस क्यू चार्ज होता, ठीक होता क्या है अगर सिमेट्रिक वे में अगर हो रहा हो, ये दोनों उसका रिजल्टेंट इधर और ऊपर, नेट आंसर ऐसी मार देंगे क्या जीरो। तो आज के बाद बच्चों कैलकुलेट नहीं कर रही आप लोग, Boards में आए तो ठीक है करेंगे, ऐसे नहीं करेंगे। कितना कुछ सीखने के लिए इसमें था। चलिए यहां पर सेम वही सवाल, find the net force on minus Q, symmetric distribution of charges है। क्या है भाई, क्यू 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 क्यू, यहां पर क्या लगेगा तो देखते हैं। देखो ज्वाइन करें, मेहनत ऐसा करो ना कि बस वो धमाका मच जाए <laughs> है कि नहीं। देखिए ये वाला क्या करेगा, इसको पकड़ के खींचेगा इधर, है ना, माइनस को खींच लिया, माइनस को वो भी खींच लेगा, माइनस देखो ये प्लस है बच्चों, ये भी क्या करेगा खींच लेगा, ये प्लस है ये भी उसको खींच लेगा। सिंस सेम मैग्नीट्यूड का चार्जेस है तो जो फोर्स लगने वाला वो भी क्या है सेम, और दोनों के बीच में डिस्टेंस, दोनों के बीच में डिस्टेंस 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 सब क्या है सेम, यानी जो भी यहाँ फोर्सेस आने वाला है तो एफ होगा तो ये भी F, equal and opposite cancel. उसी तरह से इधर एफ, तो भैया इधर भी F, equal and opposite cancel, hence net force क्या हो जाएगा जीरो। तो ये तो बहुत आसान है, कैलकुलेट कर सकते हैं। साइड लेंथ बच्चों ए ए ए दिया हुआ है, आप वैल्यूज भी ऐसे कर, कैलकुलेट कर सकते हो कि ये के क्यू वन क्यू टू बटे ये दोनों के बीच का डिस्टेंस का होल स्क्वायर निकाल सकते हैं। तो जब भी स्क्वायर का कैलकुलेशन हो ना ए ए, तो ये टोटल कितना आ जाएगा, root under A square plus A square, ये हो जाएगा root two A square, root कितना हो जाएगा टू ए स्क्वायर, जो कि हो जाएगा रूट टू ए टोटल ये। और उसका भी अगर आधा हमको जरूरत पड़ेगा, यानी लेकर यहां से लेकर के यहीं तक का डिस्टेंस, तो बोले जो टोटल है ना उसका हाफ कर दो। टोटल कितना है भाई रूट टू ए, तो रूट टू ए का आधा कितना हो जाएगा, रूट टू ए का बटे आधा अगर करेंगे तो कट गया, आंसर आ जाएगा ए बटे रूट टू। तो जब भी स्क्वायर आ रहा हो ये डिस्टेंस जो होता है ये होता है ए बटे रूट टू, और जब ट्रायंगल आता हो ऊपर वाला जो डिस्टेंस होता है वो होता है ए बटे रूट थ्री। बड़ा अच्छा से देखो दिमाग में बच्चों, ट्रायंगल ए बटे रूट थ्री, तीन साइड वाला इसे, ठीक है, ए बटे रूट थ्री वर्टेक्स से जो निकालते हैं, और इसमें वर्टेक्स से जो आता है ए बटे रूट टू है स्क्वायर के, तो आंसर फिर से क्या हो गया जीरो यहाँ।
चलिए कोई नहीं, हाँ वाह, ये देखिए आप लोग के लिए मैंने लिख दिया है बच्चों कि कुछ होमवर्क है, मैक्सिमा मिनिमा एंड इलेक्ट्रोस्टैटिक्स। अभी हमने बताया ना मैक्सिमम मिनिमा का कॉन्सेप्ट कि किसी चीज को मैक्सिमम करना होता है, कुछ चीज पूछता है तो कैसे, ठीक। देखिए आपके लिए हिंट भी है सब कुछ, मैं क्वेश्चन एक्सप्लेन करता हूँ, ट्राई जरूर करिएगा, ठीक। दो चार्जेस है क्यू क्यू, ठीक है, डिस्टेंस यहाँ से एल, यहाँ से डिस्टेंस एल, एल है, और एक छोटा सा क्यू है जो कि वाई डिस्टेंस पर ये रखा हुआ है। Find the value of Y बोलता है कितना डिस्टेंस पर ये ले जाकर के चार्ज को रखेंगे such that maximum force is experienced by Q. इस चार्ज के द्वारा मैक्सिमम फोर्स एक्सपीरियंस किया जाएगा। यानी सबसे पहले करना क्या है, ये देखो यहाँ मान लो कितना डिस्टेंस लेके जाएंगे नहीं पता, लेट लेकर के गए तो ये प्लस प्लस ये इसको धक्का मारा, ये इसको धक्का मारा, रिजल्टेंट फोर्स निकाल लो, वो फोर्स हो गया रिजल्टेंट एफ आर, ठीक है। हमको फोर्स को मैक्सिमम करना है और वाई पूछ रहा है, यानी कि डी एफ बटे D Y equal to zero करना है, ठीक। हिंट भी आपके लिए एफ नेट मैक्सिमम करना है, वाई डी एफ नेट बटे D Y, answer Y equal to बताओ कि क्या, वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है बच्चों। मैं आप लोग के लिए होमवर्क देता हूँ DPP 1 के वीडियो सॉल्यूशन में आप देख लीजिएगा, और ऐसे आप कमेंट सेक्शन बताइए कि कौन सा आंसर आ रहा है, ठीक है। एल बटे टू, एल बटे रूट टू, एल बटे थ्री या एल बटे रूट थ्री, कोशिश जरूर करिएगा और कमेंट सेक्शन बताइएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। देखो S H M and electrostatics कैसे रिलेट होता है, डरने की जरूरत नहीं है, एस एच एम का बस हल्का सा जो बेसिक चीज होता है ना वो हमारे लिए जरूरत है। देखो क्या है सवाल, दो चार्जेस है हमारे पास क्यू क्यू, एक माइनस क्यू चार्ज जो है एग्जैक्ट मिड पॉइंट पे रखा हुआ है, तो ये है एल डिस्टेंस, ये है एल डिस्टेंस। बोलता क्या है सवाल, इफ माइनस क्यू जो चार्जेस है ना slightly displaced along Y axis, Y axis में स्लाइटली डिस्प्लेस करते हैं, तो पूरा अगर एस एच एम देखोगे ना तो देखो करते क्या थे पेंडुलम के अंदर बच्चों, क्या होता था, ये मीन पोजीशन होता था, बोलते थे कि मास जो बॉब ये है ना हल्का सा स्लाइटली डिस्प्लेस किए इधर, होता क्या था, कोई बॉब को अगर ऐसे घसका करके छोड़ दोगे ना तो वापस आ जाएगा, यानी कि एसेलरेशन वहां पर मैक्सिमम हो जाता था, वापस आ जाता था। तो हम लोग करते क्या थे, एसेलरेशन प्रूफ करना रहता था कि proportional to negative of displacement, अगर ये आप प्रूफ कर पाते हो तो ये हो जाता था मेरे लिए क्या, एस एच एम, ठीक, स्लाइटली डिस्प्लेस करेंगे, ठीक। तो हम भी वही करेंगे, मेन कॉन्सेप्ट स्लाइट डिस्प्लेस करो, जो भी आप डिस्प्लेसमेंट क्यों ना एसेलरेशन दिखा दो कि जो है ना ये, तो क्या करना रहता था भाई, जैसा ही आप स्लाइटली डिस्प्लेस किए यहां पर जो है ना आप निकालो कि रिस्टोरिंग फोर्स क्या है, कौन सा फोर्स निकालते थे, रिस्टोरिंग फोर्स, और दिखाना ये रहता था प्रूफ करने के लिए कि जो भी वहां पर रिस्टोरिंग फोर्स लगेगा, रिस्टोरिंग फोर्स लगेगा होगा क्या, मास इंटू एसेलरेशन के बराबर। और आपको खोजना होता था कि कौन सा ऐसा रिस्टोरिंग फोर्स यहां पर है, यानी जब हम स्लाइट एक्स घसका दिए ना, जो छोड़े, कौन सा फोर्स रेस्पॉन्सिबल उसको पीछे खींचने के लिए, तो जैसे पीछे जो खींचता था रिस्टोर किया अपना ओरिजिनल पोजीशन, है ना ये।
वो खोजो, और जो भी ये होगा माइनस साइन लगाएंगे। क्यों? हमने घसकाया आगे, रिस्टोरिंग फोर्स लगता है पीछे, तो ये लगा करके एक कोई फोर्स आप खींचो कि ये क्या है, I equal to हो जाएगा मास इंटू एक्सेलरेशन। बस पूरा एस एच एम में यही करना होता है और प्रूफ करना रहता है A is directly proportional to minus X. और ये आता कैसे बच्चों, जो भी यहाँ पर एक्सेलरेशन आएगा ना वो होगा क्या, माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स होता है, जानते हैं बढ़िया से। और इसी को हम लोग क्या कर देते हैं, proportional to minus omega square constant होता है, बस ओमेगा टू पाई बटे टी। क्या क्या प्रूफ करना रहता है, देखो जो भी ओमेगा स्क्वायर आया, जो भी मतलब ओमेगा आएगा, ओमेगा इक्वल टू हो जाता है टू पाई बटे टी, हेंस यहाँ से time period of S H M निकाल लेते थे। तो ये कॉन्सेप्ट हो गया, ठीक है। इस कॉन्सेप्ट को देखो हम यूज करने जा रहे हैं, चलो देखते हैं। माइनस क्यू को स्लाइटली डिस्प्लेस करेंगे अलॉन्ग वाई एक्सिस, कितना डिस्प्लेस करते हैं, लेट वाई डिस्टेंस, तो लेट जो है वाई हल्का सा बना रहा हूं बड़ा समझने के लिए, लेट वाई डिस्टेंस हमने डिस्प्लेस कर दिया, चार्ज को माइनस क्यू वहां लेके चले गए, ठीक है, लेके चले गए माइनस क्यू। सोचो होगा क्या, हमें निकालना है, जैसे ही आप स्लाइटली डिस्प्लेस करते हो कौन है जो उसको खींच करके वापस ला रहा है, कौन है जो उसको खींच करके वापस ला रहा है, that is restoring force. ढूंढो कौन है, हर चैप्टर में अलग अलग होता है। ये प्लस क्यू उसको क्या करेगा, पकड़ के खींचेगा, पकड़ के उसको खींचेगा अपने तरफ, ठीक है। ये भी प्लस क्यू उसको क्या करेगा, खींचेगा किधर, अपने तरफ। कितना फोर्स से, तो देखो ये डिस्टेंस एल है, ये वाई, तो ये आने वाला distance root under L square plus Y square, ठीक। चार्ज का मैग्नीट्यूड देखेंगे क्यू क्यू सेम, और ये distance L square plus Y square है रूट अंडर, ये भी एल वाई, तो ये भी distance root under L square plus Y square. यानी समझ में आ रहा है कि जो भी फोर्स से खींचेगा ना उसका मैग्नीट्यूड सेम होने वाला है। देखते हैं कैसे। लेट इसको बोलते हैं बच्चों पॉइंट पी, तो एफ जो पी पर फोर्स लग रहा है, लगाया कौन, ए, और इसको नाम देते हैं बी, ठीक है। एफ पी पर लगा है ए के द्वारा, वो क्या आएगा, तो बोले K Q one Q two, K Q one Q two divided by R square, तो जो भी है मेरे पास root under L square plus Y square है उसका होल स्क्वायर। सर आप क्या कर रहे हो यार, करना क्या चाह रहे हो, हमने इसको घसका दिया बच्चों, अब हम निकाल रहे हैं कि नेट फोर्स क्या उस पर लगेगा। तो नेट फोर्स एक इधर लग रहा है, एक इधर लग रहा है, तो भैया दोनों का रिजल्टेंट किधर लगेगा, बीच में। तो हम निकाल लेंगे what is the net force, निकाल लिए, वही मेरे लिए रिस्टोरिंग फोर्स हो जाएगा, और उसको कर देंगे मास इनटू एक्सेलरेशन के बराबर, ठीक। बोलता है क्या, prove that the motion of minus Q is S H M, also find its time period. निकालो, तो निकाल रहे हैं, तो ये कितना आ रहा है, K Q Q divided by root हटेगा तो एल स्क्वायर प्लस क्या है, Y square. This is F P A. Similar जो है एफ पी बी भी अगर बोलेंगे तो वही आने जा रहा है K Q one Q two divided by L square plus Y square. तो दोनों का जब मैग्नीट्यूड सेम है तो let F naught, let F naught नामकरण दे देते हैं बच्चों, है ना, दोनों क्या है सेम, या एफ एफ कर दो, चलो लेट रिजल्टेंट फोर्स मतलब एफ और एफ है, तो देखो ये एफ ये एफ ये एफ, ये एफ, ठीक है। तो लेट ये इसको बोलते हैं थीटा, तो इधर भी क्या हो जाएगा थीटा ड्यू टू सिमेट्री। देखो एल वाई, एल वाई जितना इधर उतना इधर, तो थीटा थीटा, तो इसका कंपोनेंट एक इधर निकाले तो एफ कॉस थीटा, एक कंपोनेंट इधर आ जाएगा कितना एफ साइन थीटा, ठीक है। कंपोनेंट ब्रेकिंग करते हैं जरा, देखो इधर आ रहा है कितना एफ कॉस थीटा, इस साइड आ जाएगा कितना एफ साइन थीटा। फिर ये जो एफ है जिधर थीटा सटा हो उधर एक कंपोनेंट आ जाएगा एफ कॉस थीटा, और इसका एक कंपोनेंट इधर चला जाएगा एफ साइन थीटा। तो देखिए कि इस पर जो नेट फोर्स जो लग रहा है ना, ये इक्वल एंड अपोजिट है बच्चों, ये तो कैंसिल कर लेगा, लेकिन जो रिजल्टेंट फोर्स हो रहा है वो F cos theta plus F cos theta जुट जाएगा। That is the restoring force. हमने खींच घसकाया उधर, ये घसक के आ जाएगा वापस अपने, ठीक। तो रिजल्टेंट फोर्स जो हो जाएगा वो हो जाएगा F cos theta plus F cos theta. पता है ये सब समझाता हूं ना इस तरीका से, उसमें समय लगता है, बनाने में आप लोग को एकदम बिल्कुल भी समय नहीं लगेगा, सीख जाओगे तो। तो टू एफ कॉस थीटा हो गया, this is the resultant force. जो भी ये है भैया रिजल्टेंट फोर्स, यही मेरे लिए हो गया रिस्टोरिंग फोर्स। यानी कि बच्चों अगर मैं बोलूं तो देखो क्या कि रिस्टोरिंग फोर्स जो है वो क्या हो गया है, रिस्टोरिंग फोर्स जो हो गया है वो क्या हो गया है, टू एफ कॉस थीटा हो चुका है, लेकिन इसमें क्या लगा देंगे हम लोग, माइनस, ठीक है। और जो रिस्टोरिंग फोर्स है वही हो जाता है मास इंटू एसेलरेशन के बराबर minus two F cos theta. Sir आप क्या करना है, बस प्रूफ करना है कि एसेलरेशन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या है, माइनस एक्स। हमने यहाँ वाई घसका है तो माइनस वाई के प्रोपोर्शनल होगा, प्रूफ करो। एफ क्या है, के क्यू वन क्यू टू बटे L square plus Y square, ठीक है। K Q one Q two divided by L square plus Y square. और कॉस थीटा क्या है, कॉस थीटा देखो इस ट्रायंगल के अंदर चले जाए तो थीटा के सामने वाला परपेंडिकुलर ये हो जाएगा, बेस है वाई और हाइपोटेनियस है ये, यानी कि वाई बटे root under L square plus Y square, तो ये हो जाएगा वाई बटे under root L square plus क्या हो जाएगा वाई स्क्वायर, ठीक है। एस एच एम है, पता है कि स्लाइटली डिस्प्लेस किए हैं, स्लाइटली डिस्प्लेस करने का मतलब क्या है बच्चों, y is very very less than L है, एल जो डिस्टेंस है वो वाई एकदम इतना स्लाइट डिस्प्लेसमेंट किया तो बहुत छोटा है। तो जब बहुत छोटा है वाई तो भैया वाई छोटा का मतलब क्या, एक चम्मच पानी और ये क्या है बहुत बड़ा एक समंदर है <laughs> तो उसके कंपैरिजन में L square plus Y square जब भी आएगा तो वाई बहुत छोटा है तो वाई नेग्लेक्ट हो जाएगा, इसको क्या लिख देंगे, एल स्क्वायर ही लिख देंगे। यानी ये मेरे लिए क्या बन रहा है, two K Q Q Y divided by देखो L square plus Y square L square हो गया, यहाँ भी वाई स्क्वायर हटा देंगे तो रूट अंडर एल स्क्वायर ये क्या बन जाएगा एल, यानी कि फाइनली हम लिख सकते हैं एल का होल क्यूब। क्या लिख सकते हैं, एल का whole cube, this is M A, तो ए बराबर आ जाएगा minus two K Q Q divided by M इधर, तो M L Q I into क्या हो जाएगा वाई। बच्चों देखो जो भी ये आया देख लो एम एल के क्यू क्यू सब क्या है कांस्टेंट, यानी कि जो है पता चल गया कि ये पूरा चीज़ जो है कांस्टेंट है, यानी कि हम कह सकते हैं कि एक्सेलरेशन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या हो जाएगा minus y, hence S H M proved, S H M proof हो गया है। और जैसे ही एस एच एम प्रूफ हो जाता है, find the time period of S H M, तो हमको पता है कि हम करते क्या है, पता है जो भी ये आया है इसको कंपेयर कर देते हैं किसके, A equal to minus omega square x से, तो ये आ जाएगा माइनस ओमेगा स्क्वायर क्या है वाई, ओमेगा एंगुलर स्पीड बोल दो, लेकिन एस एच एम वेव्स में हम लोग एंगुलर फ्रीक्वेंसी बोलते हैं, उसी को उल्टा टाइम पीरियड कैसे लिखते हैं देखो। तो जो भी ये है ये मेरे लिए ओमेगा स्क्वायर हो गया, यानी कि ओमेगा स्क्वायर हो गया है two K Q Q divided by क्या है एम एल क्यू, जो ये है। तो ओमेगा बराबर आ जाएगा बच्चों root under two K Q. अभी मैं लिख देता हूँ, बाद में भी थोड़ा देर में बताता हूँ एक चीज़ कि ये सब लिखने की ज़रूरत ही नहीं है, बस जो आया था ना धड़ाक से इसी को देख करके ऑप्शन टिक कर देंगे एकदम। ओमेगा होता कितना है टू पाई बटे टी, ये हो जाएगा root under two K Q Q divided by क्या है एम एल क्यू। बच्चों देखो इसको पलटे, इसको भी पलटे, तो ये हो जाएगा टी बटे टू पाई, ये हो जाएगा पलट दो इसको तो M L Q divided by two K Q Q, hence T बराबर आने वाला है क्या, टी बराबर आने वाला है two pi under root M L Q बटे टू के क्यू क्यू। और एक इसमें जो है देखो ये आगे आंसर है ना, याद रखिएगा, जैसे बोलते हैं ना ट्रिक याद रखिएगा बच्चों कि भाई बोलो मेरे साथ टाइम, बोलो टाइम, जैसे मौ बोलेंगे ना तो जो है ना टाइम के अंदर मौ ऊपर ही आता है, बड़ी इंपॉर्टेंट है। मैं ऐसा इसलिए बोला ना क्योंकि एक बार JEE मेंस में आया था, सवाल पूछा गया था फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन, तो भाई टाइम में मौ ऊपर है तो फ्रीक्वेंसी में किधर आएगा, जस्ट उसका उल्टा यानी एम नीचे। चार ऑप्शन था, बहुत गंदा गंदा ऐसा करके लिखा हुआ था एकदम फॉर्मूला, ठीक, एक ही ऐसा था जिसमें एम नीचे था। तो यार वैसा सवाल बनाने की क्या जरूरत है कंपटीशन में, सीधे टिक कर दो, यानी कि छोटा चीज़ है लेकिन दिमाग के अंदर रखना है, आपका समय बचाएगा एग्जाम में, ठीक, टाइम में। तो ऐसा कहीं तो नहीं है कि ऑप्शन के अंदर बस एक ही है जिसमें कि एम ऊपर है, बाकी सब में एम नीचे हो, तो बनाया बनाने की जरूरत नहीं, ऑप्शन देखो टिक लगा दो, ठीक। अच्छा अभी आपने देखा था कि जो ये चीज़ आता है ना acceleration directly proportional to minus y proof करते वक्त वो ओमेगा स्क्वायर होता है, तो ओमेगा स्क्वायर करते हैं तो रूट अंडर लग जाता है, यानी ये रूट अंडर लगा दो। और टाइम निकालते वक्त क्या करते हैं, ओमेगा टू पाई बटे टी होता है, हम उसको पलटते हैं तब टी इक्वल टू आता है। इसका मतलब हम डायरेक्ट ये कह सकते हैं कि जो आपको ये दिख रहा हो ना इसको पलट दो, रूट लगा दो, यानी कि टी इक्वल टू क्या हो जाएगा टू पाई अंडर रूट पलट दो। ये लाइन लिख लो लाल पेन से कॉपी में, जो ये आया है क्या करना है, टाइम पीरियड निकालेंगे T equal to two pi, लिखो T equal to two pi under root पलट के पलट के धड़ाक से आंसर, कुछ मत कैलकुलेट करो, पाँच छः लाइन आपका समय बचेगा। तो T equal to two pi under root पलट के, यानी एम एल क्यू ऊपर, एम एल क्यू ऊपर, एम एल क्यू ऊपर कहाँ गया, T equal to two pi under root पलट करके एम एल क्यू ऊपर ये। तो ऐसे करके बच्चों क्या है हम लोग आंसर लगा सकते हैं। तो उम्मीद है कि यहाँ तक समझ में आया होगा, ठीक है। इसमें और भी कुछ बच्चों जो है टाइप्स है, ठीक है, जो कि इलेक्ट्रोस्टैटिक जैसे ये है, फिर पेंडुलम बेस्ड पर ये होता है। तो अगला लेक्चर जो है ना हम लोग करेंगे आपका परमिटिविटी पर समझाऊंगा कि कैसे फोर्स घटता है, डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट बहुत इंपॉर्टेंट, यहाँ से लेकर के पूरे इलेक्ट्रोस्टैटिक कैपेसिटेंस तक जो है वो के का जो है ना मीनिंग होगा और बहुत सारा सवाल उस पर पूछा जाता है। उसी के अंदर पेंडुलम पर बेस्ड भी आएगा कि पानी में डुबा देंगे तो कैसे, तो उसको वहाँ पर आगे करता हूँ, ठीक है। तो अच्छे से पढ़ाई करते रहिए, जितने सारे पॉइंट्स बताता हूँ उसको अलग से कॉपी में नोट डाउन करते जाइए। जो ट्रायंगल का ये कैसे ट्रिक याद रख सकते हैं, ये कैसे याद रख सकते हैं, ओमेगा स्क्वायर आता है तो टाइम मो, ये सब देखने के लिए बहुत छोटा चीज़ है, बहुत बेकार भी चीज़ है, लेकिन इतना काम करेगा ना आपका एग्जामिनेशन में वो बच्चों आप सोच भी नहीं सकते हो। समय बचाता है, ऑप्शन को कैसे हैंडल करना है। जैसे कि ये यहाँ दिखा रहा हूँ, देखो ऑप्शन में, ठीक है, जैसे टाइम पूछा ना, मैं बोल रहा था टाइम में मो ऊपर आता है, ठीक है, टाइम में मो ऊपर आता है तो भैया यहाँ नहीं है, टाइम में ऊपर आता है तो मो यहाँ नहीं है, तो यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, यहाँ है, टाइम में मो ऊपर आता है। यार चारों ऑप्शन में एक ही ऐसा ऑप्शन है जिसमें टाइम में मो ऊपर आता है, टाइम में ऊपर आता है, तो हम इस सवाल को बनाएंगे किस लिए एग्जाम में, सीधे खोजेंगे, ओ एक ही है, मार दो टिक, क्योंकि JEE मेंस में ऐसा आया है। <laughs> तो दिमाग की ढक्कन बच्चों एकदम खोल करके रखना है, ठीक है। कंपटीशन कैसे कुछ कुछ किया जा सकता है कम समय के अंदर, ठीक। मिलते हैं अगले वीडियो में, अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। Thank you.